Good morning, good morning, good morning. और मेरे यकीनियंस, क्या हालचाल, कैसे हो सब लोग? बढ़िया। हाँ भाई शानदार। अब तो पढ़ाई सही हो गई होगी। हाँ, अरे कल सब बात, अब अब सब कुछ अच्छा हो गया होगा, सबकी पढ़ाई वढ़ाई सब सही चलनी शुरू हो गई होगी कुछ। हाँ, दिमाग अपना रिफ्रेश हो गया है। हाँ, तो चलिए भैया, आज अपने पास आयनिक इक्विलिब्रियम शुरू कर रहे हो, आयनिक शुरू कर रहे हो। आयनिक इक्विलिब्रियम का आज, आज से, आज की क्लास से आयनिक इक्विलिब्रियम थोड़ा अच्छे लेवल पे चला जाएगा। अच्छे लेवल पे इसलिए बिकॉज अब जो पढ़ रहा है, रेगुलरली रिवाइज कर रहा है, क्वेश्चंस डीपीपी के अटेम्प्ट कर रहे हो, कुछ चीजें अगर देखने को मिल रही है उसको सीखो और ट्राई करना भाई, उन क्वेश्चंस को बार-बार रिवाइज करते रहिए, क्योंकि अब इस चैप्टर का और फिजिकल केमिस्ट्री का सबसे टॉप मोस्ट लेवल पे आज, कल, कल की क्लास भी अपने पास टाइम आपको मिल जाएगा। कल सैटरडे को भी क्लास होगी। कल इस चैप्टर का हाईएस्ट लेवल तक हम पहुँच जाएँगे। मंडे को बहुत छोटी-छोटी बातें होंगी और मंडे को ये चैप्टर ऑलमोस्ट हम लोग फिनिश कर लेंगे। आ, ओके, एक बोल रहा है कि अच्छा सर क्वेश्चन करने में ऑब्वियस है ना भाई, इक्विलिब्रियम है, क्वेश्चंस करना ही पड़ेगा। तुम्हें क्या लग रहा है, मुझे मजा आता है, मैं इतने क्वेश्चंस क्यों देता हूँ डीपीपी में? क्योंकि जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करोगे ना, जितनी ज्यादा एप्लीकेशन सीखोगे, क्लास में ठीक है ना, क्लास में कराया जा रहा है वो चीजें सही है, लेकिन हाँ साथ साथ में और, और ज्यादा एप्लीकेशन शुरू कर दो, और ज्यादा मेहनत शुरू कर दो भाई, क्वेश्चंस बनेंगे। सॉल्यूशन देख के अफसोस होता है ना, जिन लोगों को क्वेश्चंस करने में प्रॉब्लम आ रही है, आप सॉल्यूशन देख के अफसोस हो रहा है क्या? अगर सॉल्यूशन देखने के बाद लग रहा है कि अरे यार ये हो सकता था मेरे से, अगर ऐसा फील आ रहा है ना, मतलब कर लोगे। देखो दो टाइप के लोग होते हैं, जिसको भी एक होता है कि एकदम ही, मतलब तीन टाइप के अगर क्लासिफिकेशन करें तो तीन टाइप के स्टूडेंट है अपने पास। एक होते हैं जिनको एक बार में समझा, सब कुछ क्वेश्चन लगाना शुरू किया, अपना दिमाग खुद का जल्दी जल्दी यूटिलाइज करते हैं फटाफट, उनका मतलब वो फिर वो अलग कैटेगरी हो जाती है कि टॉपर्स वाली कैटेगरी चले गए। एक होते जो बोलते हैं कि बीच वाले, मतलब क्या होता है क्लास में समझ तो आता है, लेकिन जब एप्लीकेशन की बारी आती है या कोई मतलब होता है हाथ पकड़ के लिखने वाली बारी आती है कि यार उनको हाथ पकड़ के थोड़ा समझाना पड़ता है, एक दो बार और रिपीट करना पड़ता है, तो उनको समझ में आता है। इन दोनों लोगों में टॉपर्स हो गए और जो बीच वाले लोग हो गए, ये दोनों लोग चाहेंगे तो सिलेक्शन आराम से सिक्योर कर सकते हैं। बस जो बीच वाले लोग हैं उनको थोड़ा ज़्यादा मेहनत करना है, थोड़ी सी ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, थोड़ा ज़्यादा रिवीजन करना है। और एक तो थर्ड कैटेगरी है जो भैया शुरू से ही लेके बैठा हुआ है, कुछ समझ नहीं आ रहा, कुछ समझ में नहीं आ रहा, उनके लिए मैं बता दूँ यकीन 4.0 स्टार्ट होने वाला है, नया बैच है, नया फ्रेश स्टार्ट कर सकते हो आप।
ठीक है, ऐसे सितंबर भी आने वाला है, एक सितंबर आने वाला है, रक्षाबंधन के बाद भी कस्में वादे खा सकते हो उन लोगों के लिए। ठीक है, जिसको भी लगता है, जैसे भी लगता है, अगर आप फर्स्ट कैटेगरी में हैं बहुत बढ़िया, आप ऐसे लगे रहिए। आप अगर सेकंड कैटेगरी में आते हैं तो सेकंड कैटेगरी वाले लोगों को बस इतना ही बोलना होगा कि भैया आप क्वेश्चन जितना ज्यादा हो सकता है, रिवीजन जितना ज्यादा हो सकता है, आप उतनी ज्यादा प्रैक्टिस कीजिए। क्योंकि हाँ, ये नहीं बोल सकता आपका नहीं होगा, आप बस प्रैक्टिस ज्यादा बनाइए कि हाँ सर खूब सारे एक दो क्वेश्चन बार बार रिपीट किया, ज्यादा हो जाएगा। ठीक है, सिलेक्शन लेना है ना, ठीक है, हाँ भाई सिलेक्शन लेना है यार, तो ये तो आते आते सुबह सुबह हैप्पी बर्थडे शुरू हो जाते हैं। ठीक है भाई, जिसका भी बर्थडे है सबको हैप्पी बर्थडे, इस तरह हर एक दिन किसी ना किसी का बर्थडे होता जाएगा। न्यूमेरिकल्स आएँगे, हो सकता है देखो यार, जैसे इस बार, इस बार 2023 के पेपर में आयनिक इक्विलिब्रियम के क्वेश्चन ही नहीं थे, आयनिक इक्विलिब्रियम के क्वेश्चन ही नहीं थे, और आते भी है तो बहुत इजी से आते हैं। क्यों? क्योंकि डर ही बहुत ज्यादा है। आयनिक इक्विलिब्रियम का इतना डर है ना, इतना डर है, जैसे क्वेश्चंस देखोगे इतना डरा दिया जाता है, फॉर्मूलाज बहुत सारे हो जाते हैं, फिर आदमी सोचता है अरे यार इतनी मेहनत कौन करेगा। लेकिन अगर आपने फॉर्मूलाज को सेग्रीगेट कर लिया ना कि यार स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के लिए सर ने अलग बताया था, मिक्सिंग के लिए अलग बताया था, डाइल्यूशन के लिए अलग बताया था, तो आपको ना खुद पता चलेगा कि यार मैं चीजें रिलेट कर पा रहा हूं। जैसे अभी तक दो केसेज हुए हमारी लाइफ में, अभी तक हमने दो केसेस कर लिए। मैंने कल भी आपको बोला था कि भैया मैंने दो चीजें बता दी हैं, अगर वीक एसिड और वीक बेस, अगर वीक एसिड और वीक बेस दिया हुआ है, अगर ये सिंपल से दिए हुए हैं, आप सर सारे फॉर्मूला सब कुछ रिलेट कर सकते हो अगर आप चीजों को देखना शुरू करोगे तो। ठीक है, डीपीपी सॉल्यूशन देखते ही हँसी आती है, तो यार ऑब्वियस है ना भाई, इसका मतलब क्या है कि दिमाग थोड़ा सा और ज्यादा करना है। ठीक है, चलो देखो, वीक एसिड वीक बेस की बात कर रहा था, तो वीक एसिड वीक बेस में क्या होता है? पहली चीज वीक एसिड वीक बेस में, अब देखना मैं कैसे बार बार कैसे तुम्हारे सामने लिख रहा हूं, ये सब चीजें जितनी बार आप करोगे उतनी बार आपको फायदा होने वाला है। पीएच का फॉर्मूला या तो मैं माइनस लॉग एच प्लस से निकाल दूँगा, या तो माइनस लॉग एच प्लस से निकाल दूँगा, या फिर पीएच का एक और फॉर्मूला था one by two P K A minus log C लिख दूँगा। सर यहाँ पे के ए का फॉर्मूला इक्विलिब्रियम का C alpha square one minus alpha था, और अगर अल्फा की वैल्यू लेस देन फाइव परसेंट है, के ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, सी अल्फा स्क्वायर हो जाएगी। सर आप इस फॉर्मूले को जितनी बार हो सकता है उतने अच्छे से लिख दो, इस फॉर्मूले को जितनी बार हो सकता है उतने अच्छे से लिख दो। क्यों? क्योंकि सर आपको ही पता है यही तीन चार क्वेश्चन इन्हीं के ऊपर क्वेश्चन आएगा, निकालते, बस यही फॉर्मूला है, इसी को यूज करना है। अगर ये आता है तो सर ये वाला अपने आप आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ H plus के बदले क्या लिखना है, OH माइनस, इसकी value C alpha under root K के बदले क्या आ जाएगा, K B into C. Sir अगर यहाँ पे पीएच की बात ना करे, पीओएच की बात करे, सर एक अगर याद है तो दूसरा कौन बोल रहा है तुम्हें याद करने के लिए भाई, दूसरा कौन ही बोल रहा है, सीखने वाले भाई तू सीख तो सही।
तुझे किसने बोला कि सर एक याद है आपको, बस ट्रिक क्या खेलना है कि सर यहाँ पे के के बदले क्या लिख देंगे, के बी लिख देंगे, C alpha square one minus alpha, और अगर के बी की बात करें तो that is equals to C alpha square हो जाएगा। वो किसके इक्वल हो जाएगा, सी अल्फा स्क्वायर के इक्वल हो जाएगा। तो भाई देख ले। अब तुझे लगता हो सर ये बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है, अब बेटा थोड़ा सा तो ऑब्वियस है ना, डॉक्टर बनना है यार, भगवान का दूसरा रूप बनना है तो उतनी तो मेहनत करनी पड़ेगी ना, जिसपे भगवान को भी सोचना पड़ जाए कि यार इसका सिलेक्शन करवा देता हूं, अदरवाइज उनको बुरा लगना हो जाए। इतनी मेहनत कर लो ना कि सामने वाला, मतलब जिसमें बिलीव करते हो उसको डर लग जाए। इतनी मेहनत कर लो कि यार होता है ना कि यार जो देख रहा है सुप्रीम पावर उसको डर लग जाए कि यार इसका तो सिलेक्शन लेना ही देना है, इतनी मेहनत कर रहा है। अब लिखोगे नहीं तो कैसे याद रहेगा? देखो ना तुम्हारे सामने कोई डेरिवेशन नहीं पूछेगा, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जाके करना तुम्हें पता भी चल जाएगा। स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड को पहचानने का तरीका बताया था भाई साहब। वीक एसिड ये बताओ ये किसके लिए होता है, ये के और के बी किसके लिए होता है, स्ट्रॉन्ग के लिए होता है या वीक के लिए होता है? आयनिक इक्विलिब्रियम किसके लिए होता है, स्ट्रॉन्ग के लिए होता है या वीक के लिए होता है? बताओ खुद से सोचो, आयनिक इक्विलिब्रियम किसके लिए होता है, स्ट्रॉन्ग के लिए होता है या वीक के लिए होता है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ क्या होगा, किसके लिए होगा? वीक के लिए होगा। तो वीक के लिए भाई ये सीधी सी बात है ना, पहचानने का यही तरीका है। जहां पे वीक होगा, वीक पोर्शन जहां भी होगा, इक्विलिब्रियम, आयनिक इक्विलिब्रियम तभी आ सकता है। डे वन पे बताया था, आज सिक्स क्लास है, मैं डे वन पे बताया था आयनिक इक्विलिब्रियम हमेशा वीक के लिए होता है, आयनिक इक्विलिब्रियम स्ट्रॉन्ग के लिए होता ही नहीं। कल तक हमने पढ़ा था ये बात, कल की क्लास में हमने क्या पढ़ लिया, हमने कल पढ़ लिया कॉमन आयन इफेक्ट कि भैया अगर कोई वीक एसिड है, अगर देखो अकेला, ये अकेला केस वन, अगर C H three C O H है, अगर C H three C O H है, अगर अकेला है तो सर अकेला बंदा मस्ती से चल रहा होगा, सर इसका ना सर ये सी होगा, जीरो जीरो होगा, सी माइनस सी अल्फा होगा, सी अल्फा होगा, सी अल्फा होगा, अल्फा की value under root K by C होगी, यहाँ के की वैल्यू सी अल्फा स्क्वायर होगी, पीएच की वैल्यू ऐसे निकाल देंगे one by two P K minus log C. Sir ये अकेले था तो ये होगा, लेकिन अगर सर आपके साथ साथ मैंने कल एग्जाम्पल ही बताया था कि भैया अगर आप वीक हैं कोई दिक्कत नहीं, आप अकेले हैं ना तो घर वाले कोई ज्यादा टेंट्रम नहीं करेंगे, लेकिन घर में बड़ा भाई या छोटा भाई कोई बहुत ज्यादा पढ़ाई कर रहा होगा तो फिर आपकी लाइफ वो बर्बाद कर देगा उसके चक्कर में, क्योंकि कंपैरिजन होना शुरू होगा, ऑब्वियस है उसका ज्यादा डोमिनेट होगा। बहुत सारी जगहों पर तो ये भी होता है ना कि हाँ यार <clears throat> बड़ा भाई अच्छा कर रहा है, छोटा भाई अच्छा कर रहा है, चलो भाई वो कुछ बोलेगा वही होगा, वो बोलेगा यहाँ चलना है तो वहां चलेंगे घर वाले, तुम्हारे बोलने से नहीं जाएंगे, ठीक है। वही हालत यहाँ पे। अगर सर अकेला, अगर केस टू के साथ मैं लिख दूं कि sir C H three C O H है प्रेजेंट, किसके कारण, एच सी एल के कारण, एच सी एल भी साथ में प्रेजेंट है, तो सर यहां पे क्या होगा, एच प्लस और सी एल माइनस। सर ये देख लो, अब इस बंदे में कोई इक्विलिब्रियम नहीं, क्यों? क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, इसमें काहे का इक्विलिब्रियम। ये क्या करेगा सर, ये क्या करेगा सर, जो बंदा, देखना एक बार, कॉन्सेंट्रेशन जो आप सी जीरो जीरो लिख रहे थे, ये देखना time is equals to zero, time is equals to equilibrium पे जो काम आप यहां लिख रहे थे, जो काम आप यहां लिख रहे थे time is equals to equilibrium पे, थोड़ा सा ली चैटलियर्स याद करो, थोड़ा सा ली चैटलियर्स याद करो बेटा, ली चैटलियर्स याद करो। एक बात देखना, ली चैटलियर्स याद करो, ली चैटलियर्स में सर ये जीरो जीरो नहीं होगा, क्यों? क्योंकि सर इसको तो जीरो होगा but because of common ion sir इसकी वैल्यू पहले से कुछ ना कुछ तो होगी, मान लेता हूं एक्स है तो यार ली चैटलियर्स याद करो, अगर प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, अगर प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है तो sir same degree of dissociation हो ही नहीं सकता, because कुछ रिएक्शन कहां आएगा, बैकवर्ड में आएगा। मेरा यहां सी अल्फा नहीं होगा, सी अल्फा डैश होगा, ये सी अल्फा डैश होगा, x plus C alpha dash होगा। यही चीज तो मैंने कल लिखी थी, शायद यही चीज मैंने कल लिखी थी। हाँ, डेरिवेशन आपको कर सकते हो। अब सर आप बोलो डेरिवेशन, भाई डेरिवेशन तुझे लिख के दे रहा हूं बेटा, बात भरोसा कर, हो सकता है अगले साल एग्जाम जब होगा ना, अपनी गलतियों के चक्कर में तो एग्जाम क्रैक ना देख, तुझे मैं लिख के कोई भी डेरिवेशन तेरे से नहीं पूछा जाए, किसी भी टाइप का डेरिवेशन तेरे से नहीं पूछा जाएगा, लेकिन हाँ उसका एप्लीकेशन जरूर पूछा जाएगा। यहाँ स्मार्टली कल मैंने डेरिवेशन के नाम पे याद करो के की वैल्यू मैंने क्या लिखवाई थी, के की वैल्यू मैंने क्या लिखवाई थी, अगर याद कर अपने पास तो यहां पे x इंटू अल्फा डैश, कल का फॉर्मूला जिन लोगों को याद हो, अल्फा डैश की वैल्यू क्या लिखवाई थी, के बाई एक्स लिखवाया था। सर अल्फा डैश की वैल्यू क्या लिखवाई थी, इसकी कॉन्सेंट्रेशन एक्सएम है, इसकी भी क्या हो जाएगी एक्सएम। याद कर, degree of dissociation alpha dash will be always lower than alpha. क्यों? क्योंकि sir because of common ion effect, because of common ion effect, अगर आपका आयन कॉमन है तो आप किधर को आओगे, पीछे को आओगे, इसीलिए अल्फा डैश आपकी वैल्यू कम होगी। याद करना है, अब तुझे रटना है रट ले, अगर समझना चाहता है समझ ले कि सर यहां पे अल्फा डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कौन बताएगा, कौन डिसाइड करेगा भाई, तो ऑब्वियस है ना सर इसका एच प्लस, ये स्ट्रॉन्ग एसिड का एच प्लस, स्ट्रॉन्ग एसिड का एच प्लस आपका डिसाइड करेगा, स्ट्रॉन्ग एसिड का एच प्लस डिसाइड करेगा। मतलब अगर वीक, वीक बेचारा अकेला है, जिंदगी जी रहा था, लेकिन साथ में अगर स्ट्रॉन्ग एसिड आ गया, अपने ही नेचर का आदमी आ गया, वीक बेस होता, साथ में अगर स्ट्रॉन्ग बेस आ जाए, अपने ही नेचर का आदमी आ जाए, तो वो आपकी डिग्री ऑफ डिसोसिएशन को क्या करेगा, कमजोर कर देगा। मान लो तुम अकेले बैठ के पढ़ रहे थे, तुम कोशिश भी कर रहे थे पढ़ाई करने के, लेकिन बगल में एक बच्चा आके बैठ जाए 700 नंबर वाला, तो तुम उसको देख के खुद ही फ्रस्ट्रेट होते जाओगे, अरे सर, अरे, तुम कोशिश कर सकते थे लेकिन देखोगे अरे अरे तो 720 लेके आ रहा हर एक टेस्ट में, तुम उसको देख के और फ्रस्ट्रेट हो जाओगे। कभी कभी कोई बोलता है ना ऑनलाइन पढ़ने का क्या फायदा है, ऑनलाइन पढ़ने का यही फायदा हो जाता है, आपको बगल में आप ना इंडिपेंडेंटली सोच पाते हो कि नहीं यार मुझे मेहनत करनी है, मुझे ये करना है। आपको ये वाला, क्योंकि सबके लिए ऑब्वियस है इंडिविजुअल मोबाइल पे चल रहा है या इंडिविजुअल लैपटॉप पे चल रहा है, आपको ये फायदा आता है, कंपेरेटिव वाला नहीं आता। आपको सिर्फ टेस्ट में पता चलता है कि हाँ यार ये बच्चा ऐसा कर रहा है, ये बच्चा ऐसा कर रहा है, आपकी डेली लाइफ को हिंड्रेंस नहीं दे रहा। ऑफलाइन में क्या होता है, सामने दिख रहा होता है तो ऑब्वियसली कभी कभी लग जाता है, बीच क्लास में डिमोटिवेशन हो जाती है, फायदा भी है और उसका एक लॉस भी हो जाता है, ठीक है। तो ये बातें बोल रहा हूं कि आप देख लो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन क्या होगा, डिक्रीज होगा कभी भी किसी के लिए।
कभी भी किसी के लिए सर आपको, आपको दो केसेस बताए जा चुके हैं। कल हमने ये भी बात किया था कि सर कोई एसिड है, एक बात बताओ, K into K B is equals to K W, sir P K A plus P K B sir is equals to P K W, ये सारे फॉर्मूले किसके लिए वैलिड है? ऑप्शन देता हूं, ऑप्शन देता हूं, ये सारे फॉर्मूले किसके लिए वैलिड है? ये सारे फॉर्मूले किसके लिए वैलिड है मुझे बता सकते हो? ये सारे फॉर्मूले सर किसके लिए वैलिड होगा? ये सारे फॉर्मूले किसके लिए वैलिड होगा सर? ऑल ऑफ these, ये किसके लिए वैलिड होगा? चलो इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। ये सारे फॉर्मूले, ये दोनों फॉर्मूला किसके लिए बेस वैलिड था? किसके लिए वैलिड था? Strong acid, weak acid, weak acid, उसका कंजुगेट बेस किसके लिए वैलिड था बेटा बताना, किसके लिए वैलिड था? K into K B is equals to K W, acid plus base के लिए था, एसिड प्लस बेस या एसिड बेस किसके लिए था? कौन सा ऑप्शन होगा? आ रहा है। कभी-कभी रिवाइज करने से ना चीजें क्लियर हो जाती हैं। कभी-कभी बहुत सारे लोगों को मैं बोलता हूँ हमेशा, अभी कल मैं सु-, आज सुबह ही किसी को मतलब रिप्लाई कर रहा था, ठीक है, अब तो रिप्लाई करने में भी डर लगता है, लेकिन हाँ ठीक है, रिप्लाई कर रहा था मैं, इसको यही बोल रहा था कि आपको टाइम देना पड़ेगा, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, आयनिक इक्विलिब्रियम, इन सब पर रिवाइज करना है, बार बार रिवाइज कीजिए, क्योंकि ये टॉपिक्स दिमाग बहुत ज़्यादा यूज करते हैं और बाद में आपको पता चल जाए। एक बार आपको गेम समझ में आ गया ना इसका, आप डरोगे ही नहीं। या ऐसा नहीं कि एसिड बेस देखा तो सबको मार देंगे, एग्जाम हॉल में ये ऑप्शन रहने के चांसेस ज्यादा होते हैं और बहुत सारे लोग इसको टिक भी कर देते हैं। लेकिन कल ही हमने जब क्लास में बोला था, हमने चिल्ला चिल्ला के बताया था कि ये किसके लिए वैलिड है, एसिड कॉन्जुगेट बेस के लिए, या फिर सर बेस और कंजुगेट एसिड के लिए, सर बेस और कंजुगेट एसिड के लिए। आप कभी भी NH3 और HCl का नहीं निकाल सकते, HCl और NaOH का नहीं निकाल सकते। आप जब भी निकालोगे किसका निकालोगे सर, इसका आएगा। C is the third option is the correct option, C is the correct option. देख लो, ये जनता तो अपनी फिक्स्ड है, वेरी गुड, कोई बात नहीं, ये जनता अपनी 70-80% जनता अब इस क्लास की फिक्स हो चुकी है। जो 10-20% लोग जो भी हैं बेटा, बस आपसे एक दो रिक्वेस्ट है, अगर आप सिंसियरली प्रिपेयर कर रहे हो तो आज की क्लास, पिछली दो तीन क्लासेस को थोड़ा ज्यादा ध्यान से पढ़ना, जहां से आयनिक इक्विलिब्रियम शुरू हो गया है। पीएच निकालना, एंटी लॉग लॉग निकालना बहुत ही आसान सा था बेटा, लेकिन अब यहां से चीजें रिलेट जरूर करनी पड़ेंगी। ये अलग कहानी है सर, आज अलग कहानी चलने वाली है, थोड़ा ध्यान से, ठीक है, श्योर हूं, चलो। हाँ अच्छा, इतना ही ब्रशअप कराना था, अच्छा आप कॉन्फिडेंस आ गया, बहुत बढ़िया। चलो तो भाई यही चीज़ करना ना, टीचर्स का काम यही है। अभी कोशिश करते हैं हम लोग भी यार, देखो सीधी सी बात है, पहली बार कोई भी चीज़ पढ़ते हो ना, जस्ट तुम्हें नहीं, मैं भी जब खुद आयनिक में पढ़ा था ऑब्वियस मुझे बहुत पहली बार में डिफिकल्ट लग रहा था। फिर सेग्रीगेशन किया कि हाँ यार अभी जैसे देखोगे तो वीक एसिड पहला एक केस पढ़ा, फिर मैंने ऐसे बनाया कि अच्छा weak acid plus strong acid होगा तो कॉमन आयन इफेक्ट। अभी आज पढ़ेंगे कि सर वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस हो गया तो बफर आएगा। अब ऐसे ही यहाँ पे सबको अपना अपना, अब जैसे जितनी बार सोचोगे उतना तेजी से आप एग्जाम हॉल में सोच पाओगे कि यार अच्छा यहाँ पे अब आज हम लोग ये पढ़ने वाले। अब ये दिमाग में सेग्रीगेशन खुद बनाना पड़ेगा कि एग्जाम हॉल में क्वेश्चन किससे रिलेटेड है, कहाँ रिलेटेड है। ओके, कोशिश करते हैं, चलो क्वेश्चन करता हूँ, ऐसा थोड़ा ना छोड़ दूँगा। अरे आज शुरू करूँगा, आज तो भैया आज, आज बफर पढ़ाने वाला हूँ और क्लास में बने रहना, आज देखना मजा आ जाएगा। बफर को बफर बनाएँगे, बफर के अंदर सारा कुछ करेंगे और बफर को तोड़ के डिस्ट्रॉय करके चले भी जाएँगे, ठीक है। <laughs> हाँ, कभी भी, कभी भी कोई सॉल्यूशन या कोई भी, कोई भी टॉपिक हो बेटा, कभी कभी क्या होता है ना कि अब जैसे कल का तो चलो, कल का तो कुछ आ रही और इंसिडेंट था, और मेरी भी मेंटली बहुत ज़्यादा चीज़ें चल रही थी दिमाग में, तबीयत मतलब थोड़ा सा सर्दी जुकाम भी था। कभी भी क्लास को ना जरूरी नहीं कि जैसे मैंने तुम्हें क्या बोला, कल की क्लास मेरे लिए भी उतनी अच्छी नहीं थी कि यार मुझे भी ऐसा ना बहुत मतलब बहुत सारी चीज़ें बैक माइंड पे चल रही थी कि यार बहुत सारी चीज़ें करते हैं या कभी कोई गलती होती है, बहुत सारी चीज़ें लगती हैं, तो दिमाग में चल रहा था यार मैं तो बहुत सारी चीज़ें अब छोड़ दी हैं क्योंकि ड्यू टू सम इंसिडेंट छोड़ ही दिया है कि अब रिप्लाई अप्लाई कौन करेगा यार, फिर मतलब वो हो जाता है कि यार बात का बतंगड़ बन जाता है। लेकिन हाँ कोशिश तो की ना, कल आया तो था मैं, एक चीज़ देखा कल क्लास करी भी है, ठीक है ना, अच्छा टॉपिक है, टाइम देंगे करेंगे, कोशिश करते रहो। आज तुम्हारा दिन अच्छा नहीं है ना, लेकिन कोई बात नहीं, कल तो दिन अच्छा होगा, कल तो अच्छा होगा तो कल अच्छा करेंगे। डेली एक ऐसा नहीं होता छोड़ दिया, नहीं सर छोड़ना नहीं है, करते रहिए, बस मेहनत करते रहिए, हो जाएगा। चलो अब क्वेश्चन करते हैं, देखो अब क्वेश्चन पढ़ना, तुझे पता चलेगा कि यार यार क्या है ये क्वेश्चन, पढ़ो आराम से सर, जो पढ़ा ना चुपचाप पहले पढ़ के देखना कि डिसोसिएशन कांस्टेंट दिया हुआ है, खुद समझदार हो, समझो कौन सा केस दिया है, सिंगल वीक एसिड है या वीक एसिड के साथ स्ट्रॉन्ग बेस है, क्या होता है। हाँ बेटा रिवीजन स्टार्ट कर रहे हैं अगले वीक से, मंडे ऑनवर्ड रिवीजन स्टार्ट हो जाएगा आपका, don't worry. एक जो भी अगले एटॉमिक स्ट्रक्चर से लेके सरफेस केमिस्ट्री तक के सारे चैप्टर्स में, सारे लेक्चर्स में टेन क्वेश्चंस रिवीजन का होगा, ओके।
आंसर निकालो क्या होगा, पहले ये बता दो। इसमें पूरी मतलब नॉर्मल बच्चा क्या ही यार, तुम्हारे लिए तो एक सेकंड का क्वेश्चन है ये, एक सेकंड का क्वेश्चन है। क्यों? क्योंकि सर आपको पता चल गया है कि वीक एसिड के साथ साथ यहाँ वीक एसिड है और साथ में क्या दिया है, स्ट्रॉन्ग एसिड दिया हुआ है। सर वीक एसिड के साथ साथ स्ट्रॉन्ग एसिड दिया है, कॉमन आयन इफेक्ट नाम बगल में लिखा करो, इससे तुम्हें ना बहुत फायदा हो जाएगा। जब डीपीपी करते हो तो भी देखा करो कि यार ये कॉमन आयन इफेक्ट का क्वेश्चन है, अल्फा डैश निकालना है, यहाँ अल्फा नहीं निकालना, अल्फा डैश निकालना है, and that will be K upon X. X क्या है, एच प्लस कितना देगा सर, ये देख लो के की वैल्यू कितनी है 1.69 इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। सर मुझे किसका कॉन्सेंट्रेशन लेना है, स्ट्रॉन्ग एसिड का, कितना है 10 की पावर माइनस टू। क्या आंसर आ जाएगा 1.69 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, या फिर इसी को ऑप्शन मैच करना है तो मैं इसी को क्या करूँगा, ये लिख सकता हूँ। क्या आंसर आ जाएगा, मेरा आंसर क्या आएगा, C is the correct answer, C is the correct answer. DPP में था, कोई दिक्कत नहीं ना, आपको बस सिखा रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं। 58% जनता, बी वाली कुछ जनता है, थोड़ा सा बेटा सही करने की कोशिश करिए, थोड़ा सा सही कीजिए, देखिए कहाँ गलतियाँ हो रही हैं, किस टाइप की गलतियाँ हो रही हैं। हाँ हो जाएगा, श्योर हो, बढ़िया। रूट कहाँ है, रूट क्यों निकालना है बेटा, ये तो कॉमन आयन इफेक्ट है ना, कॉमन आयन इफेक्ट में अल्फा डैश की वैल्यू क्या हो जाएगी, के बाई एक्स होगी ना, और ये एक्स किसका है, concentration of, concentration of H plus कहाँ से, फ्रॉम ए स्ट्रॉन्ग एसिड, ये कहाँ से, स्ट्रॉन्ग एसिड का एच प्लस ना, तो निकाल दो। आपको बस एग्जाम हॉल में ये मैं लिख के देता हूँ बेटा, अभी भी अगर आप कॉन्सेप्ट नहीं सीखोगे ना तो एग्जाम हॉल में ऐसे क्वेश्चंस आएँगे और आप रोते हुए अरे सर मुझे समझ में नहीं आया, चीजें हैं सेम नेचर का आदमी है, एक वीक है एक स्ट्रांग है, समझ जाना कि क्या हो जाएगा। इसके केस में बफ, अ, बफर कह रहा हूँ, क्या नाम है, इसके केस में कॉमन आयन इफेक्ट बनेगा। ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, अगेन मैं बता दूँ एनसीईआरटी का क्वेश्चन है ये। चलिए इसको ट्राई करके देख लीजिए आप लोग, इसको ट्राई करके देख लीजिए। ये क्वेश्चन दो पार्ट में डिवाइडेड है, ये क्वेश्चन दो पार्ट में डिवाइड है। डाई मिथाइल अमीन सब लोग ऑर्गेनिक जानते होंगे, डाई मिथाइल और अमीन इसको बोलते हैं, डाई मिथाइल अमीन इसको बोलते हैं, डाई मिथाइल अमीन ये है, ये एक वीक बेस है, क्यों? क्योंकि इसका आयनाइजेशन कांस्टेंट दिया हुआ है, इसका केबी दिया है 5.4 इंटू टेन की पावर माइनस फोर, इसका केबी दिया है। क्या पूछ रहा है, कोशिश करके देख लो। इसमें दोनों कॉन्सेप्ट मिक्स कर दिया गया है बेटा, प्लीज आप ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को। थोड़ा सब्जेक्टिव है क्योंकि ऑब्वियस एनसीईआरटी है तो थोड़ा सा उस तरह से पूछा गया है, लेकिन कोशिश तो करो।
महफूज भाई का बर्थडे मुबारक हो, इंशाअल्लाह अगले साल आप कॉलेज में पहुँचे। लेकिन हाँ पढ़ लीजिए, लगातार कमेंट करने से कॉलेज तो पहुँचने के चांसेस कम ही हो जाएँगे। महफूज रहिए, पढ़ाई कीजिए अच्छे से। क्या होगा, क्या होगा सर, किस तरह का क्वेश्चन? पहला क्वेश्चन क्या है? पहला पोर्शन सिर्फ और सिर्फ किसका है? वीक बेस का है। मुझसे किसने पूछ दिया अल्फा की वैल्यू पहले केस में क्या आएगी? अंडर रूट के बी बाई सी आ जाएगा। अंडर रूट के बी मतलब 5.4 इंटू टेन की पावर माइनस फोर डिवाइडेड बाई कितना है? टू इंटू टेन की पावर माइनस टू है। तो सर ये आ गया। अब इसको देख लो, ये 2.7 आ जाएगा इंटू टेन की पावर माइनस टू आ जाएगी। ये 27 बाई टेन कर देता हूं, 27 बाई टेन, 27 इंटू टेन की पावर 27 का, अ, 27 हो गया ना, अ, टू फाइव पॉइंट फोर हो गया ना, हाँ फाइव पॉइंट फोर है, तो 27 हो गया। तो एक मिनट, इसको क्या लिख देते हैं, 2.7 इंटू टेन की पावर माइनस टू, ये हो गया टेन की पावर माइनस वन। और under root twenty seven, two point seven की वैल्यू कितनी आती है? अंडर रूट टू पॉइंट सेवन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक बार निकाल देते हैं। Under root two point seven, one point six four, one point six four, zero point one six four आ गया। अल्फा की वैल्यू पहले कितनी है? 0.164 है। पहले वाले केस में अल्फा की वैल्यू 0.164 है। ये सिंपल और सिंपल पहला क्वेश्चन जो है ये सिर्फ और सिर्फ किसका है? वीक बेस का है। लेकिन सेकंड केस में क्या बोल रहा है? What percentage of dimethyl is ionized if the solution have also 0.1 M in NaOH। मतलब अब अल्फा डैश की बात करेंगे तो वो क्या होगा? के बी बाई एक्स हो जाएगा and that will be 5.4 into ten की power minus four upon sir x क्या होगा? OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन कितना हो जाएगा? 54 इंटू टेन की पावर माइनस फोर। ये रहा बेटा, ये जो है ये कौन सा स्टेटमेंट आ गया? कॉमन आयन इफेक्ट का क्वेश्चन आ गया, कॉमन आयन इफेक्ट का क्वेश्चन आ गया। एग्जाम हॉल में ऐसे भी क्वेश्चन दिए जा सकते हैं। एनसीईआरटी का है, सोच लो, ठीक है, एनसीईआरटी सॉल्व करी थी, नहीं करी थी ना, सोच लो कितना कुछ मिसिंग है। जब बाहर आओगे तो बोल देंगे अरे सर हमने तो पढ़ा था, हमने एनसीईआरटी का क्वेश्चन दिया था। भाई देख ले, अरे जितना वैल्यू ठीक है ना, परसेंटेज निकालना है नहीं निकालना है वो तो ऑब्जेक्टिव एग्जाम में देख के निकाल लेना। वो तुमसे ये भी पूछ सकता है, इसके दो तीन क्वेश्चन है कि sir degree of dissociation will be same, degree of dissociation it will be higher और it will be higher. ये भी पूछ सकता है कि सर अल्फा अल्फा डैश में सर हो सकता है कि कितने का डिफरेंस आ रहा है, कितना चेंज आएगा। तो ये चीजें ध्यान रखना और कुछ नहीं, ठीक है। तो इसको कॉमन, कॉमन आयन क्यों नहीं है भाई? NaOH क्या देगा? आह, कॉमन आयन क्यों नहीं है? देखो भाई, ऐसे तो तुम हमेशा वो सोचते रहोगे, Na plus और OH माइनस देगा। अब एक बोल रहा है सर अमीन कैसे देता है? एक बात बता, are to N H है, ये क्या करेगा? कॉमन आयन इफेक्ट, पानी से क्या लेगा? ये देखना अपने पास भाई। बेस का मतलब ये भी तो होता था कि सर बेस क्या करता है, पानी से H plus ले लेता है। देख OH minus OH minus common नहीं है, OH minus OH minus common नहीं है, हो गया। यहाँ पे जो पीएच होगा या पीओएच होगा, यहाँ जो पीओएच होगा वो कौन डिसाइड करेगा? Decided by NaOH, strong base. किससे डिसाइड होगा? स्ट्रॉन्ग बेस से। यहाँ जो पीओएच होगा ये डिसाइड कौन करेगा? pOH is nothing half of pKb minus log C. ये कौन डिसाइड कर रहा है? Weak base. ये कौन डिसाइड कर रहा है? Weak base. दोनों केस ही अलग अलग है ना, दोनों केस ही अलग अलग हो जाएगा। और परसेंटेज निकाल लो, परसेंटेज निकालना है, परसेंटेज निकाल देंगे। अरे मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर दे, परसेंटेज आ जाएगा। इसका कितना परसेंट है? सिक्सटीन पॉइंट फोर, इसका कितना हो जाएगा सर? फिफ्टी फोर इंटू टेन की पावर माइनस टू हो जाएगा। हाँ दिक्कत नहीं, निकाल दे भाई। चलो अगला क्वेश्चन देखना, अगला क्वेश्चन देखो ना, अगला क्वेश्चन बहुत हार्ड है, बहुत हार्ड है, ये देखना। इस क्वेश्चन को देखो, पढ़ो। एसर्सन रीजन का क्वेश्चन, कॉमन आयन इफेक्ट के ऊपर एसर्सन रीजन का क्वेश्चन दिया गया है। आराम से पढ़िए, देखिए इस क्वेश्चन को कितना होगा। कॉमन आयन में पीएच जल्दी निकालने को नहीं आता, वो अल्फा अल्फा पे ही घुमाता रहता है। उसको पता है कि बच्चे यहाँ तक आते आते ना, अभी तो तुम पढ़ रहे हो, अभी एक एक टॉपिक पढ़ रहे हो, अल्फा अल्फा डैश निकाल रहे हो, जब पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा तो उस टाइम तुम्हें ही पता है। अभी देखो जैसे इसी क्वेश्चन में बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा, बेसिक स्टेटमेंट ही भूल जाएँगे कि सर जो भी पढ़ा था वो वीक के लिए पढ़ा था, लेकिन अब चलो देखते हैं क्या होगा, क्या बोल रहा है। NaCl और HCl does not experience common ion effect। तो ऑब्वियस है ना भाई, NaCl और HCl क्या है, डज not affect. क्यों? क्योंकि सर ये भी स्ट्रॉन्ग है, ये भी स्ट्रॉन्ग है, ये भी स्ट्रॉन्ग है भाई, दोनों स्टेटमेंट क्या है, सही है। कॉमन आयन इफेक्ट, एक बात बताओ, कभी कॉमन आयन इफेक्ट कैसे करते हैं? मतलब कॉमन आयन इफेक्ट के कारण क्या होता था, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन डिक्रीज करता था। NaCl का डिसोसिएशन 100% है भाई, वो बोले नहीं सर कॉमन तो, अरे भाई एक बात बताना, कल कॉमन आयन की डेफिनेशन लिखवाई थी कि नहीं लिखवाई थी? लिखवाई थी। कॉमन आयन के कारण क्या होगा सर? कॉमन आयन के कारण डिग्री ऑफ डिसोसिएशन डिक्रीज होना चाहिए था। यहां डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का कॉन्सेप्ट ही नहीं है, यहां डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। क्यों? क्योंकि दोनों स्ट्रांग है। जबरदस्ती का क्वेश्चन मत घुसा दो ना बेटा, दिमाग इसलिए बोलते हैं बेसिक स्टेटमेंट पे फोकस करो। मैं बोल रहा हूँ आयनिक इक्विलिब्रियम वीक के लिए वैलिड है, मैं बोल रहा हूँ जो जो कुछ भी इक्विलिब्रियम पढ़ रहे हो सब वीक के लिए। अब कॉमन आयन इफेक्ट तो इक्विलिब्रियम पे था ना, इक्विलिब्रियम कहाँ है इसमें बताना, कहीं इक्विलिब्रियम दिख रहा है क्या? कॉमन आयन कॉमन हो जाने से थोड़े बोल दें कॉमन आयन इफेक्ट लग रहा है, क्या इफेक्ट से क्या दो लोग कॉमन हो गए तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, वो कॉमन हो गए तो उनके अंदर इफेक्ट आ जाएगा। नहीं, कॉमन आयन इफेक्ट का मतलब क्या था, डेफिनेशन कल का याद करो कि due to common ion effect degree of dissociation when a strong electrolyte is present with weak electrolyte having common ion, degree of dissociation of weak electrolyte decreases. यहाँ वीक इलेक्ट्रोलाइट कौन है, कोई नहीं है ना, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन है, कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। क्या आंसर आ जाएगा, क्या आंसर आ जाएगा सर? ये स्टेटमेंट भी सही है, ये स्टेटमेंट भी सही है, both assertion and reason are correct and reason is the correct explanation of assertion. Okay, सोचना है भाई, ठीक है ना, गलती होगी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन सोचो तो सही कि सर यहाँ पे ये दिमाग लगाना है। बी वाले लोग नहीं, चलो बढ़िया है, मुझे लगा सब बी पे टिक मार दिए होंगे। ठीक है, एसर्शन इज इनकरेक्ट। देखो ये जो 13% और ये वाले, ये इसके अंदर कॉमन आयन इफेक्ट तो थोड़ा सा बेसिक डेफिनेशन पे फोकस करना। जो चीज पढ़ रहे हो, जैसे मैं सॉल्ट हाइड्रोलिसिस पढ़ाऊंगा, बफर पढ़ाऊंगा, ये सब कुछ वीक के लिए होता है, स्ट्रॉन्ग के लिए मत लगा देना। कभी कोई पूछे ना कि सर ये फॉर्मूला जो होता है pH is equals to one by P K A minus log C, sir ये फॉर्मूला सर एच सी एल के लिए वैलिड होगा क्या? कभी नहीं होगा। एच टू एस फोर के लिए वैलिड होगा क्या? कभी नहीं होगा, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग एसिड है। अब वो बोले नहीं सर थोड़ा बहुत तो हो ही जाएगा। अभी थोड़ा बहुत थोड़ी ना करने आ रहे हो एग्जाम में, यहाँ जो स्टेटमेंट लिखा जा रहा है वो थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा, हो जाएगा सर, श्योर हो। चलो अब शुरू करते हैं अपनी अगली कहानी। मैंने अभी तक तीन केसेस बता दिए, मैंने अभी तक आपको तीन केसेस बता दिए, दो केसेस हो चुके हैं, आज अब तीसरा केस पढ़ने वाले हैं, और वो भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि आप सब लोग बायो के स्टूडेंट हो, आप सबको पता है हमारी लाइफ में बफर सॉल्यूशन का यूज़ क्या है। जैसे कभी कोई दवाई की बॉटल देखी होगी या कोई भी, अ, जो भी, अ, लिक्विड का बॉटल देखा, उसमें लिखा होता है keep in a store and close, मतलब, अ, store in a cool and dark place या, अ, avoid from sunlight, direct sunlight, ऐसे लिखा होता है। कुछ ऐसा पढ़ा है हम लोगों ने? क्यों लिखा होता है? कभी कोई दवाई का ढक्कन ऐसे खोल के छोड़ देते, क्या फर्क पड़ रहा है, बार बार खोलना पड़ रहा है, दवाई खोल कर ढक्कन ऐसे खोल के रख देते, क्यों नहीं रखते, बंद कर देते हैं बार बार। या पानी मतलब बारिश में भी जैसे ही मॉइस्चर होता है हम दवाई का ढक्कन हमेशा क्लोजली, मतलब बार बार लिखा होता है कि बहुत कैप को बहुत टाइट पैक कर दीजिए सो that कि कोई मॉइस्चर ना जाए। क्यों ना जाए, क्यों ना जाए? जबकि हमारी बॉडी के अंदर तो हमेशा होता है, हम तो पानी भी पी लेते हैं, कुछ भी होता है, फर्क नहीं पड़ता। उसके पीछे एक रीज़न है, उसके पीछे एक रीज़न है, वही आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। बहुत इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है, पहले स्टोरी सुनना, फिर तुम्हें सबको मैच करते हुए लास्ट में जब मैं कंबाइन करूंगा तो प्लीज़ बेटा उसको एंजॉय करना, थोड़ा सा ध्यान से। अगर कोई भी डिस्ट्रैक्शन है तो उसको प्लीज़ अभी साइड कर लेना, क्योंकि वो तुम्हें परेशान करेगा, ठीक है ना। क्योंकि अभी कहानी सुना रहा हूँ, सुन लेना, ठीक है, कहानी सुना रहा हूं, सुन लेना, क्योंकि बहुत मजेदार कहानी आने वाली है। सर हमारी लाइफ में आता है एक बफर सॉल्यूशन, प्लीज थोड़ा सत्संग सुनो फिर आगे की बात करूंगा। ये बफर सॉल्यूशन क्या होता है, definition based question, statement based question पहले करेंगे, पहले बफर सॉल्यूशन पढ़ेंगे, फिर हम सबको एक साथ मिक्स करेंगे।
बफर सॉल्यूशन क्या है सर? ये एक ऐसा सॉल्यूशन है जो किसको रेजिस्ट करता है, which resist the change in pH. पहली बात, पीएच के चेंज को रेजिस्ट करता है। पीएच का चेंज रेजिस्ट करने का मतलब ये होता है कि सर होने नहीं देना चाहता, रेजिस्ट करता है, इसका मतलब रेजिस्टेंस होता है, रेजिस्ट करता है। इसका मतलब कोई ये बोले सर बफर चेंज नहीं होगा, होगा, थोड़ा स्लाइटली चेंज होगा, लेकिन रेजिस्टेंस देता है। क्यों देता है वो पता चलेगा। Whose pH does not change when significantly, देखो ना यहाँ लाइन लिखा है, significantly on addition of a small amount of strong acid and strong base. ध्यान से पढ़िएगा कभी भी बफर सॉल्यूशन का डेफिनेशन, जो लोग खासकर बोलते हैं सर लिख के क्यों लाते हो डेफिनेशन, क्योंकि बेटा इसका रीजन है। मैं लिखूँगा, मैं तो सीधा लिख दूँगा which does not change, लेकिन आपको मीनिंग बता रहा हूँ। स्टेटमेंट एग्जाम हॉल में क्या वर्ड यूज किया जाता है, यहाँ लिखा हुआ है small amount of weak acid या स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस, मतलब थोड़ा बहुत अगर ऐड हुआ ना तो बफर का पीएच उतना ज्यादा चेंज नहीं करता। पीएच ऑफ बफर रेजिस्ट करता है, चेंज नहीं करता, लेकिन कब तक? जब तक स्मॉल अमाउंट ऑफ एसिड और बेस है तो, स्मॉल अमाउंट ऑफ एसिड और बेस है तो। लेकिन अगर कोई बोल दे कि नहीं भाई एक्सेस में डाल दो स्मॉल एसिड और बेस, सॉरी स्ट्रॉन्ग एसिड और बेस, समझ जाना बफर बर्बाद हो जाएगा। अगर, अगर आपने क्या किया, स्मॉल अमाउंट के बदले लार्ज अमाउंट डाल दिया, डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन बता रहा हूं, जो आजकल थ्योरेटिकल क्वेश्चन बढ़ गए हैं ना, उसके पीछे का रीजन बता रहा हूं बेटा। ये डेफिनेशन मैंने खुद के अंदर देख, पिछले साल का तू जाके लेक्चर देखेगा उसमें मैंने ये सब चीजें हाथ से लिख के दे दी, लेकिन जब से लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर देखा मैं खुद डरता हूं कि नहीं यार स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है। यहाँ स्मॉल के बदले लार्ज लिख दिया जाना, बफर का डेफिनेशन खत्म हो जाएगा। अभी तुम ही जानोगे लार्ज डालते ही क्या होगा, क्योंकि large amount of strong acid strong base डाल दिया, बफर खत्म, बफर अपने आप ही डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो इसीलिए ध्यान से देखना, बफर सॉल्यूशन वो सॉल्यूशन है जो रेजिस्ट करता है। मैं हाईलाइट भी कर देता हूं ताकि आपको resist the change in pH, जो पीएच के चेंज को रेजिस्ट करता है, होता है, लेकिन हाँ उसका पीएच जल्दी चेंज नहीं करेगा जब तक उतना ज्यादा सिग्निफिकेंटली चेंज नहीं करेगा जब तक स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस स्मॉल अमाउंट में डाला जा रहा है, स्मॉल अमाउंट डाला जा रहा है। ध्यान से देख ले। ओके, दूसरा प्रॉपर्टीज, बफर को बफर क्यों बोलते हैं, क्योंकि उसका देखना। अब देखो कुछ statement based question, pH of buffer does not change appreciably upon the addition of, again देख बेटा फिर से ये क्यों पॉइंट इंपॉर्टेंट है, स्मॉल अमाउंट, बार बार स्मॉल अमाउंट लिख रहा हूं, प्लीज देख लेना अपने पास, स्मॉल अमाउंट, लार्ज अमाउंट बोला गया। दूसरा, pH of buffer does not depend on the volume of solution, ये वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन पे डिपेंड नहीं करता, इसीलिए ध्यान से देखना, solution can be diluted without change in pH, important highlight कर देता हूं। कोई बोले पीएच, अगर याद कर पीएच स्ट्रॉन्ग एसिड होता था ना तो स्ट्रॉन्ग एसिड का पीएच डाइल्यूशन से फर्क पड़ जाता था। तुमने क्वेश्चन भी किया था ना, स्ट्रॉन्ग एसिड का पीएच चेंज हो रहा था, लेकिन बफर एक ऐसा बंदा है जिसका वॉल्यूम चेंज करने से सर इसका पीएच में चेंज नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि वॉल्यूम, अभी फॉर्मूला डिराइव होगा, आपको पता चल जाएगा कि सर बफर का फॉर्मूले में क्या होता है, बफर के फॉर्मूले में वॉल्यूम का डिपेंडेंस क्यों नहीं होता है। लेकिन अभी थ्योरेटिकल क्वेश्चंस की बात कर रहा हूं।
Third question, pH of buffer solution remains constant even if it is kept for a long time. अगर बहुत देर तक छोड़ देते हैं तो भी पीएच को चेंज नहीं करता। ओवरऑल तीनों बात की एक ही कंक्लूजन में चल रहे हैं कि पीएच ऑफ बफर चेंज नहीं होता, वो अपने चेंज को रेजिस्ट करता है, चाहे लंबे टाइम तक रख दो, चाहे उसके अंदर डाइल्यूशन कर दो, और चाहे तो थोड़े बहुत अमाउंट में आप स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस डाल दो। लेकिन देखना नेक्स्ट स्टेटमेंट देखना, change in pH of a solution occurs due to, sir अब मैं क्या करूँगा, पीएच को चेंज करना शुरू करूँगा, पीएच को चेंज करना शुरू करूँगा कैसे? अब बदमाश तो हम हैं ही ना यार। मैं ये बफर बेचारा बोल रहा है कि नहीं भैया हम नहीं करेंगे, रेजिस्ट करेंगे, प्लीज आप मेरा पीएच मत चेंज करने दो, थोड़ा थोड़ा अमाउंट में एसिड बेस डालोगे ना मैं झेल जाऊँगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। अभी आप फॉर्मूला वार्मूला पढ़ोगे आपको पता चल जाएगा कैसे झेलता है। लेकिन अब होता है हम लोग साइंस वाले, हम तो बोलेंगे बेटा <laughs> ऐसे कैसे, तुम्हें तो हम बर्बाद करके रखेंगे, देखना हम पीएच को बर्बाद भी करेंगे, बफर को बर्बाद भी कर देंगे हम, क्योंकि ऑब्वियस ना हम अगेंस्ट वाले, हम बोलेंगे ना ना देखते कहाँ तक बफर रहते हो तुम, बफर कहाँ तक रहते हो, तुम्हें पता भी चल जाएगा। ठीक है, तो ये देख लेना अपने पास बफर सॉल्यूशन क्या है जिसका पीएच फ्लक्चुएट नहीं करता, बफर सॉल्यूशन क्या है जिसका पीएच फ्लक्चुएट नहीं करता, और जब पीएच फ्लक्चुएट क्यों नहीं करेगा उसका रीजन बता रहा हूँ। ठीक है, ओके। अब देखना, अब एक इंपॉर्टेंट, बफर दो टाइप के होते हैं, मेनली दो टाइप के होते हैं buffer, there are two types. एक होते हैं simple buffer, simple buffer, simple buffer मतलब कुछ नहीं, ये सॉल्ट ऑफ, याद रखिएगा अभी इसके बारे में सॉल्ट कल हम लोग पढ़ने वाले, कल की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले ये सॉल्ट, वीक एसिड और वीक बेस। क्यों? क्योंकि सॉल्ट ऑफ वीक एसिड और वीक बेस को ही हम लोग क्या बोलते हैं, सिंपल बफर। ये भी बहुत ज्यादा पीएच के रेजिस्टेंस को फ्लक्चुएट नहीं करने देते क्योंकि इसमें कॉन्सेंट्रेशन पे डिपेंडेंस जीरो होती है। सिंपल बफर हम लोग कल सॉल्ट हाइड्रोलिसिस में बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं, ये सॉल्ट हाइड्रोलिसिस में हम लोग करेंगे अच्छे से, सॉल्ट हाइड्रोलिसिस में हम लोग अच्छे से पढ़ने वाले हैं इसको। लेकिन आज जो मेरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है मिक्स्ड बफर। मेरे लिए जो इंपॉर्टेंट है या बफर के रिस्पेक्ट में देखा जाए तो मिक्स्ड बफर सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन है। उसमें दो टाइप के लोग, एक एसिडिक बफर और एक का बेसिक बफर, एक का एसिडिक बफर और एक का क्या हो जाएगा बेसिक बफर, एक का एसिडिक बफर एक का बेसिक बफर। पक्का ध्यान से सुन लेना, सिर्फ दो फॉर्मूले हैं पूरे बफर में, सिर्फ दो फॉर्मूले, लेकिन मजा आ जाएगा भाई आज। अगर आपने सोच लिया ये हम लोग कल करेंगे, सॉल्ट हाइड्रोलिसिस वाला पोर्शन हम लोग कल करेंगे, इसकी सारी बातें कल होंगी, लेकिन आज ये एसिडिक और बेसिक बफर एकदम पैरेलली चलेगा। मैं एक करके दिखाऊँगा, तुम अगला तुम खुद ही कर लोगे, मुझे बताने की जरूरत नहीं होगी। मैं अभी फॉर्मूला भी चाहूँ तो लिख दूँगा, टॉपिक खत्म भी हो जाएगा, लेकिन मैं चाहता हूँ सब मेरे साथ साथ करो, चीजों को देखो और रियलाइज करो, हो जाएगा सर, ये हो जाएगा। चलो अच्छा, ये एसिडिक और बेसिक बफर सॉल्यूशन के देखोगे अब अपने पास एसिडिक बफर सॉल्यूशन पहचानने का, इसका तो हो गया weak acid plus weak base, जैसे ये दिया है। तो सर ये देख लो सिंपल बफर कैसा होता है, सिंपल बफर कैसा होता है। अभी आपको बस अपने नोट्स के लिए है कि इसका ये सब कुछ कल डिराइव होके आपके पास आ जाएगा। इसका पीएच ऐसे लगाते हैं, इसका पीएच कॉन्सेंट्रेशन पर डिपेंड नहीं करता है, इसके पीएच में देखेंगे तो ऐसा होता है, ये ऐसा होता है, इसकी जरूरत अभी आपको नहीं होगी। केस वन केस टू ये कल हम लोग करेंगे, ठीक है, कल हम लोग करेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक बोल रहा है कल क्लास नहीं रखो, अच्छा आपने बोल दिया, मान गए। पिछले सैटरडे नहीं ली थी मैंने, पंद्रह अगस्त बीच में बहुत सारी छुट्टियाँ भी हो गई थी, कल तो होगी, तुम भी क्या याद रखोगे तो यार बड़ा वो टीचर है यार। हाँ नहीं बेटा, थोड़ा सा सिलेबस ऊपर नीचे हो जाएगा ना, अदरवाइज तुम्हें भी पता है हमारा टारगेट है उसमें ऐसे ही डिले हो जाएगा, डिले होते होते तुम्हें आगे भी डिले होते चले जाएंगे ना, इसलिए बोल रहा हूँ। देखना ध्यान से। अब होगा क्या, बफर कैसे काम करता है। बफर मेरे पास दो तरीके के हैं, दो तरीके के बफर आएंगे और मिक्स्ड बफर में सबसे पहले बफर सॉल्यूशन को अगर मैं डिफाइन करता हूं तो मिक्स्ड बफर को या बफर सॉल्यूशन में अगर लिखना चाहूं तो अब मैं देखना, अब इंपॉर्टेंट चीजें पकड़ना बेटा, यहां से इंपॉर्टेंट चीजें पकड़ना, डेफिनेशन अभी मैं बता रहा हूं। अरे वो कितने घंटे का चलेगा, क्या चलेगा वो देख, हाँ प्लीज, ठीक है ना। ये देखो मिक्स्ड बफर की बात कर रहा हूं, mixing of buffer, mixed buffer की बात कर रहा हूं। तो मिक्स्ड बफर दो टाइप का और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना, इसको पहचानना पहले सिखाऊंगा, डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन बताऊंगा, उसके क्वेश्चंस अटेम्प्ट करोगे, फिर न्यूमेरिकल्स करवाऊंगा। एसिडिक बफर की बात करता हूं और इधर क्या है, बेसिक बफर। पहले पहचानना शुरू करो सर, पहचानना कैसे है, किस तरह से पहचानना है, किसको एसिडिक बफर बोलेंगे, किसको नहीं बोलेंगे, किसको एसिडिक बफर बोलेंगे, किसको नहीं बोलेंगे, ये पहचानना शुरू करते हैं। कैसे होता है देखना अपने पास, ये देखो एसिडिक बफर तीन ही कंडीशन में बनता है, ध्यान से देखना, एसिडिक बफर तीन ही कंडीशन में बनता है। वीक एसिड के साथ अगर आपने क्या जोड़ दिया, स्ट्रॉन्ग बेस, ध्यान सुनना, वीक एसिड के साथ अगर आपने जोड़ दिया strong base, condition applied sir, weak acid के साथ एसिडिक बफर क्या होता है, वीक एसिड का अगर स्ट्रॉन्ग बेस जोड़ दिया, इसके अगर एक्स मोल्स हैं और इसके अगर वाई मोल्स हैं, इसके अगर वाई मोल्स हैं, ये पता है एसिडिक बफर कब बनेगा, कब बनेगा सर, जब एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन वाई होगी, पहली कंडीशन। सर एसिडिक बफर तभी बनता है जब वीक एसिड में क्या डाल दोगे, स्ट्रॉन्ग बेस। वीक एसिड में क्या डाल दोगे, स्ट्रॉन्ग बेस। वीक एसिड में क्या डाल दोगे, स्ट्रॉन्ग बेस। पहचानने का तरीका बता रहा हूं, पहले डेफिनेशन पढ़ लेते फिर बात करेंगे, एग्जांपल भी देख लेंगे, सुनना ध्यान से। एसिडिक बफर कैसे पहचानोगे, वीक एसिड अकेला था, कल याद करो परसों वीक एसिड अकेला था, कल हमने क्या डाला था, वीक एसिड में स्ट्रॉन्ग एसिड, वीक एसिड में स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग एसिड डालते ही क्या बना था, कॉमन आयन इफेक्ट। आज मैं क्या कर रहा हूं, मैं वीक एसिड में क्या डाल रहा हूं, स्ट्रॉन्ग बेस, वीक एसिड में क्या डाल रहा हूं, स्ट्रॉन्ग बेस, और कंडीशन लगाई है कि इसके मोल्स ज्यादा होंगे स्ट्रॉन्ग बेस से, तभी क्या कहलाएगा, एसिडिक बफर कहलाएगा, तभी क्या कहलाएगा, एसिडिक बफर कहलाएगा। पहली कंडीशन पहचानने की। दूसरी कंडीशन सर, वीक एसिड और उसका कॉन्जुगेट बेस हो, वीक एसिड और उसका कॉन्जुगेट बेस अगर कहीं प्रेजेंट है तो उसको क्या बोलेंगे, एसिडिक बफर। या फिर वीक एसिड और उसका सॉल्ट प्रेजेंट हो, सॉल्ट विथ स्ट्रॉन्ग बेस, अगर प्रेजेंट है तो ये क्या कहलाएगा? एसिडिक बफर कहलाएगा। ये क्या कहलाएगा? एसिडिक बफर कहलाएगा। प्लीज बेटा अभी चैट सेक्शन ऑफ कर लो अपना अपना, प्लीज इस पे फोकस करना, कंडीशन याद रखना। एसिडिक बफर किसको बोलते हो? अपोजिट वाला ऐड किया, वीक एसिड में क्या ऐड किया? Strong base. Please ध्यान सुनना, मैं तीन कंडीशन फिर से रिवाइज कर रहा हूं। अकेला वीक एसिड था, अपने दिमाग में लूप बनाना। वीक एसिड में कल क्या डाल दिया था? स्ट्रॉन्ग एसिड। आज क्या डाल रहा हूं? वीक एसिड में क्या डाल दिया? स्ट्रॉन्ग बेस डाल दिया। याद करो सर, तीनों के केस में फॉर्मूलाज अलग अलग हैं, तीनों के केस में नाम अलग अलग हैं। यही है ब्यूटी, मतलब ब्यूटीनेस इसका कि भैया इसका देखो कितना शानदार चल रहा है। समझदार को अब समझ में आ रहा होगा कि अच्छा ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है, ये क्या है, इसकी कंडीशन अलग है, ठीक है। ये देख लो अपने पास, हो जाएगा सर, हो जाएगा। तो ये देख लो, एसिडिक बफर को पहचानना अगर आ गया तो बेसिक बफर भैया बहुत डिफिकल्ट है। बेसिक बफर देखोगे, ये भाई साहब वीक बेस में क्या डाल दूं, स्ट्रॉन्ग एसिड डाल दूं, फिर से वही कंडीशन कि सर अगर इसके एक्स मोल्स हैं तो इसके कितने वाई मोल्स हैं। बस याद रखिएगा, याद रखिएगा ये condition, X should be greater than Y. अगर एक्स इक्वल टू वाई हो गया तो भी बर्बाद है, एक्स को हमेशा ग्रेटर देन वाई होना पड़ेगा, या फिर वीक बेस हो और उसका कंजुगेट एसिड हो, वीक बेस हो उसका कंजुगेट सर क्या हो, एसिड हो, या फिर हम बोल सकते हैं कि वीक बेस हो और उसका सॉल्ट हो, उसका सॉल्ट हो विथ स्ट्रॉन्ग, विथ स्ट्रॉन्ग उसके विथ स्ट्रॉन्ग एसिड। पहचान लोगे? सिर्फ definition based question previous year का पता चल जाएगा तुम्हें। सिर्फ डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन है भाई साहब, पह-, पहचानना शुरू कर दो, क्योंकि तुम्हें ही पता है डेरिवेशन कोई नहीं पूछेगा, बस ये छोटे-छोटे क्वेश्चंस पूछे जरूर जाएंगे, निकाल लोगे। हाँ, नंबर ऑफ मोल्स इक्विवेलेंट्स, अगर भाई दो इक्विवेलेंट दिया है तो भाई इक्विवेलेंट एच प्लस और ओएच माइनस निकाल के देख लेना, हो जाएगा सर, श्योर हो। अरे सर आप एक काम करो, पहले पहचान कर, मैं चलो डेफिनेशन बता देता हूँ, डेफिनेशन ही बताया, डेफिनेशन तो ये मतलब पहचानने का तरीका बता दिया। ये कंडीशंस हैं, ये क्या है कंडीशन, कंडीशंस टू या, uh, कंडीशंस फॉर, कंडीशंस टू आइडेंटिफाई, ये आइडेंटिफाई बफर, एसिडिक बफर, ये किसके बफर के, एसिडिक बफर के। ये इस तरह की कंडीशन अगर एग्जाम हॉल में दिख जाए, अगर इस तरह की कंडीशन आपको दिख जाए तो इसको हम लोग क्या बोल देंगे, बेसिक बफर बोल देंगे। कंडीशन टू, टू आइडेंटिफाई, पहले आप आइडेंटिफाई करना शुरू करो बेसिक बफर। अगर क्वेश्चन में मिल गया तो आप समझ जाना कि ये बेसिक बफर का है, ये एसिडिक बफर का है, हो गया। अब क्वेश्चन शुरू करते हैं, देखना अपने पास।
देखना। अच्छा चलो अब मैं थोड़ा थ्योरी, अब ये तो मैंने ऐसे बता दिया, अब तो मैंने ऐसे बता दिया लिख के, तुम्हें लग रहा होगा अच्छा डेफिनेशन दिखाता हूँ, डेफिनेशन थोड़ा देखना, डेफिनेशन देखो भाई साहब एसिडिक बफर का डेफिनेशन देखो, इसीलिए बोलता हूँ बुकिश लैंग्वेज जो होती है कभी-कभी इसीलिए जल्दी समझ में नहीं आती है, रीजन उसका पीछे पता चल जाएगा। Sir solution in which weak acid और उसका कंजुगेट बेस प्रेजेंट हो, देखना ध्यान से, और aqueous solution of weak acid and salt of some weak acid with any strong base. बेटा वही तो कहना मैं भी चाह रहा हूं, वही तो कहना मैं भी चाह रहा था, बस इसने डेफिनेशन के फॉर्म में लिख दिया, तो डरने का नहीं है। ये देख लो, ये वीक एसिड है और ये सॉल्ट कैसे बना होगा, ये वीक एसिड का ये सॉल्ट कैसे बना होगा, ये सॉल्ट कैसे बना होगा सर, ये सॉल्ट कैसे बना होगा जब ये एसिड किससे टकराया होगा सर, ये एसिड, ये वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस से टकराया होगा तो सर ये सॉल्ट बन गया होगा, ये भी ये सॉल्ट बना होगा, तभी ये सॉल्ट बना होगा। अब सर ये बातें आपको खुद समझनी पड़ेंगी, देख लो सर यहाँ पे कॉन्जुगेट एसिड कॉन्जुगेट बेस, इसी को लिखने का तरीका इसने देखो क्या लिख दिया है, वीक एसिड कॉन्जुगेट बेस और ये सोडियम प्लस क्या है, स्पेक्टेटर है, मतलब देख रहा है, बाहर से खड़े होकर देख रहा है, बाहर से खड़े होकर देख रहा है, स्पेक्टेटर मतलब हाँ ठीक है तुम लोग पीएच डिसाइड कर लो, तो होता ना बगल खड़े हो गए, हाँ चलो चलो तुम लोग आपस में पीएच डिसाइड करो, सोडियम प्लस बारह आराम से बैठा है, बोला हाँ चलो तुम लोग कर लो आपस में जो करना है कर लो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। एसिडिक बफर इसको बोलते हैं। स्पेक्टेटर मतलब कुछ ये मत सोचना कि अरे भाई कुछ करेगा नहीं, ये शांति से चिल मार के होता है ना कि हाँ भाई, और होता है खाट लगा के सो गया कि हाँ चल भाई तुम लोग आपस में देख लो किसका क्या होना है, मैं तो आराम से बाद में बात करूंगा, ये वाली कहानी। एसिडिक बफर पहचान लोगे। कुछ एग्जांपल्स दिखाता हूं, कुछ एग्जांपल्स जो आपकी डेली लाइफ में आएंगे, क्वेश्चंस के डेली लाइफ में आएंगे, कुछ एग्जांपल्स क्वेश्चंस के डेली लाइफ में आएंगे, देखना एक बार। ये एग्जांपल्स फिर से कुछ एग्जांपल्स हैं। अब ये सब रटना मत कि बैठ के रटे जा रहे हो, बस पहचानना शुरू कर देना। अगर आप पहचान पा रहे हो, ये पहचान ले रहे हो क्या, ये सब पहचान लोगे एग्जाम हॉल में। कार्बन का एसिड, बोरोन का एसिड, ये सब क्या होते हैं, वीक एसिड होते हैं, फॉस्फोरस के acid. Once upon a time, once upon a time मैंने वीक एसिड, स्ट्रॉन्ग एसिड सब बता दिया था, एक लिस्ट भी लिखवा दी थी वंस अपॉन ए टाइम। हो जाएगा, श्योर है, श्योर है, पता चल रहा है, पहचान लोगे ना कि सिट्रिक एसिड है, कार्बन का एसिड है तो ऑब्वियस है क्या ऑर्गेनिक एसिड है तो वीक होगा, उसका पोटेशियम के साथ सॉल्ट है, थैलिक एसिड है उसका पोटेशियम के साथ सॉल्ट है, सर ये कार्बन का एसिड है सोडियम के साथ सॉल्ट है, सर ये सोडियम का एसिड, इसमें एसिडिक हाइड्रोजन है, इसमें एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है, ये एसिड है, ये इसका सॉल्ट है, इसमें हाइड्रोजन है, इसमें नहीं है, ऐसे करके बना लो। आप एग्जाम हॉल में ये पहचान लेना, मैं आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आज बोलूंगा, चैलेंज कर लूंगा, आप क्लास अटेंड करके जाओ और बफर सॉल्यूशन के जितने क्वेश्चंस होंगे ना आज कर लेना, तो पता चल जाए, खुद को लगेगा अगर रिवाइज करके गए तो पहचान लोगे।
ठीक है, पहचान लोगे? श्योर हो? अरे भाई साहब बहुत डिफिकल्ट है यार, एसिडिक बफर सोच रहे हो sir, basic buffer, oh my god, basic buffer उससे भी ज्यादा डेफिनेशन सर, कितनी खतरनाक डेफिनेशन लिखी हुई है ना। अबे कुछ नहीं है, ये देख ले भाई, ये वीक बेस है और ये क्या है, salt of weak base plus strong acid है, salt of weak base plus strong acid है, देख ले भाई, यही है वीक बेसिक बफर, जो तुझे मैंने उस टाइम, उस टाइम शुरुआत में बता दिया, उसी को बस इंग्लिश में लिखा जा रहा है, अच्छे अच्छे से लिखा जा रहा है और कुछ भी नहीं है। ठीक है, बस देख लो कि हाँ कहीं ऐसा बोल दे, ऐसा कहीं लिख के दे देना तो डर मत जाना कि सर जो बाहर ये सी एल माइनस क्या है, मान लो ऐसे क्वेश्चन दे दिया जाए उठा के कि सर इसमें स्पेक्टेटर आयन बताइए, बाहर खड़े होकर देख कौन रहा है, ये मैच का मजा ले कौन रहा है, C L minus, C L minus का कोई रोल नहीं है। स्ट्रांग वाला बंदा कभी आयनिक इक्विलिब्रियम में नहीं आता, स्ट्रांग वाला बंदा अपनी कम्युनिटी का है, वो अपना बैठा रहता है कि भैया मैं स्ट्रांग हूं, मैं आया था जाऊंगा, तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम वीक वाले लोग आपस में लड़ लो, जो लड़ना है लड़ लो, पर मतलब डिसाइड कर लो भाई कौन सा इक्विलिब्रियम है, कैसा इक्विलिब्रियम है। वीक बफर का एग्जांपल दिखाता हूँ, वीक बफर का एग्जांपल दिखाता हूँ। ये वीक बफर के एग्जांपल हो गए कि सर अमोनिया के जितने भी बफ वो होते हैं, अमोनिया के जितने भी एसिड्स हैं या बेस हैं, ग्लाइसिन हो गया, एन एच फोर ओ एच हो गया, अमोनिया वाले सारे के सारे क्या है, वीक बेस के एग्जाम्पल्स होते हैं। ठीक है, वीक बेस के एग्जाम। ब्लड में एच टू सी ओ थ्री वाला होता है, कार्बोनेट बाइकार्बोनेट वाला बफर होता है। ब्लड के अंदर देखोगे तो कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट का बफर होता है, पक्का। हाँ, अब मुझे थोड़ा सा, थोड़ा सा पहचानना शुरू करवाता हूँ, क्वेश्चन दिखाता हूँ तुम्हें, क्वेश्चन दिखाता हूँ। क्वेश्चन भाई कहाँ है, प्रेजेंट हो जाए यार, बच्चे वेट कर रहे हैं तुम्हारा। बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन बेटा, इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन शायद तुमने देखा हो, बताइए इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछ दिया एग्जाम हॉल में, क्या करोगे तुम इसका आंसर, क्या करोगे तुम इसका answer. Buffer solution can be prepared from, oh my god, नहीं सर नहीं हो पाएगा, it's very difficult question. Buffer solution can be prepared, किससे प्रिपेयर कर सकते हैं, कैसे होगा? ग्लाइसिन में बेटा OH होता है, अल्कोहल वाला पार्ट होता है। हाँ, एक बोला सर लिखने का टाइम नहीं, अरे भाई सारे एग्जाम्पल घर पे सारा पीडीएफ पड़ा बेटा, हो सकता है तू पहली बार ऐसा टकराया हो, हम लोग बहुत दिनों से नहीं लिखते, काम की चीज लिखते हैं, शॉर्ट नोट्स लिखा जाता है, समरी लेक्चर मिल जाता है, आप टेंशन मत लीजिए। हम्म, जल्दी क्या होगा, क्वेश्चन देख के क्या लग रहा है? एक बोला बुरा लग रहा, तेरे गाना बेटा, तूने मेरे जाना कभी नहीं जाना, क्वेश्चन मेरा सॉल्यूशन मेरा आशिक तेरा।
ड्रीम में खोया रहता है। जल्दी क्या होगा सर? ये देखो कैन बी प्रिपेयर्ड, ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, स्ट्रॉन्ग एसिड कभी भी बफर नहीं बनाएगा। सर ये अपने पास वीक एसिड है और उसका सॉल्ट है, तो ये इसके चांसेस हैं। यहां देखना सर, ये वीक एसिड तो है लेकिन उसका सॉल्ट नहीं है, इसका सॉल्ट ये नहीं है। क्यों? क्योंकि सर इसका सॉल्ट ये थोड़ी ना होगा, NaCl अलग सॉल्ट हो गया। यहां देखो ये वीक बेस है और ये वीक बेस है, तो सर डी के ऑप्शन तो एकदम ही हटा दो। सर ये इसका सॉल्ट नहीं है तो ये भी ऑप्शन हटा दो, ये ऑप्शन हट गया। क्या आंसर बनेगा? बी आंसर बनेगा। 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 क्या? अरे भाई साहब सी में बहुत लोग ट्रैप हो गए यार। कहाँ बेटा क्यों चले गए, कहाँ चले गए थे तुम लोग? सी में कैसे चले गए? इसका सॉल्ट ये थोड़ी ना है यार। सॉल्ट का मतलब क्या होता है? इसका कुछ पोर्शन तो होगा। सॉल्ट में, सॉल्ट में किसी का तो पोर्शन होगा। सॉल्ट कहीं बनता है तो दो पार्ट से बनता है ना, एसिड और बेस के पार्ट से बनता है। ये देखो कोई सॉल्ट कहीं बनेगा, देखो ये एसिड है, चलो कुछ बता ही देता हूं यहाँ पे। ये देखो बेस है, याद रखना, अब ये कल सॉल्ट हाइड्रोलिसिस में फिर से बताऊंगा, लेकिन याद रखना। ये देखो ये सॉल्ट बना, ये सॉल्ट बना, ये सॉल्ट है। सॉल्ट को तोड़ोगे ना तो इसका देखो यहां से क्या आया होगा, H plus A minus. Salt के अंदर दो पार्ट होते हैं, एक होता है एनायनिक पार्ट। एनायनिक पार्ट कौन सा होगा? A minus. Anionic part हमेशा कहां से आता है? एसिड से, हमेशा एसिड से आता है। और सॉल्ट का एक होगा कटाइनिक पार्ट। कटाइनिक पार्ट कहां से आएगा सर? ऑब्वियस है बेस से आएगा। ये याद रखना कि भैया बी प्लस, बी प्लस कहां से आएगा? From base. कभी भी किसी सॉल्ट को देखोगे तो उसके अंदर दो पार्ट होते हैं, उसके अंदर दो पार्ट होते हैं। एक पार्ट कटाइनिक पार्ट कहां से आता है? बेस से। एनायनिक पार्ट कहां से आता है? एसिड से। A for acid, A for anionic part, याद रखना कि एसिड से एनायनिक पार्ट आएगा, सॉल्ट कहीं बनेगा तो इसके सॉल्ट में ना एसिड का तो कोई पार्ट ही नहीं है ना भाई, अपने आप ही सॉल्ट बना दिया इसने। तो B is not the correct answer, sorry C is not the correct answer. क्या आंसर? अच्छा कर लिया ना पोल। अरे चलो अब एक और क्वेश्चन, भाई डिफिकल्ट क्वेश्चन बता रहा हूं, बहुत डिफिकल्ट, 2015 का ये क्वेश्चन बता रहा हूं भाई साहब, देखना कितना डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है तुमसे, कितना डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ये क्वेश्चन देख लो, 2015 का क्वेश्चन है ये, एग्जाम हॉल का क्वेश्चन है। इट्स वेरी डिफिकल्ट बेटा, attempt. Is not an acidic buffer, कौन सा एसिडिक बफर नहीं है? Which one is not acidic buffer? बेटा पहचानना शुरू कर दो, एक बार पहचान लिया न्यूमेरिकल तो विद इन सेकेंड होगा। बफर का तो एक दो ही फार्मूले है बस।
पहचानना शुरू कर दो, क्या आएगा? कौन सा एसिडिक बफर नहीं है? सब एसिड दिख रहे हैं सर, सब देखिए ना, एसिड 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 एसिड। लेकिन सर ये वीक एसिड, सर ये वीक एसिड उसका सॉल्ट, ये वीक एसिड उसका सॉल्ट, ये भैया स्ट्रॉन्ग एसिड है, कैसे? क्लोरीन पे प्लस सेवन है, तो सर ये कभी स्ट्रॉन्ग एसिड का कभी भी सॉल्ट एसिडिक बफर नहीं कहलाएगा। आंसर क्या हो जाएगा? C is the correct answer, C is the correct answer. बहुत सारे लोग फिर से ट्रैप हुए, C is the correct answer. बेटा थोड़ा ध्यान से, थोड़ा आराम से सोचो, ये वीक एसिड है, कार्बन का एसिड, यहाँ फॉस्फोरस का एसिड वीक एसिड था, यहाँ क्लोरीन का एसिड है वो भी प्लस सेवन का, तो ऑब्वियस स्ट्रॉन्ग एसिड है, और ये इनऑर्गेनिक एसिड तो ऑब्वियस स्ट्रॉन्ग ही रहेगा ना, तो आंसर क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा, हो जाएगा सर, श्योर हो। देखो अब ये, ये तो हो गया। अच्छा दूसरा सर आपने ये बोला, अब ये वाला क्वेश्चन भी तो आपने नहीं बताया सर, अभी आपने शुरुआत में, अब तुम्हें बोलो सर ये तो आपने बता दिया, ये वाला नहीं बताया सर, ये वाला कैसे होगा? ध्यान सुनना, एसिडिक बफर कैसे पहचानेंगे? एसिडिक बफर को ये वाला आप कॉन्सेप्ट फिर से एक बार रिवाइज कर लो। Weak acid plus strong base हो और वीक एसिड के मोल्स ज्यादा होने चाहिए स्ट्रॉन्ग बेस से, तभी एसिडिक बफर बनेगा। और इसके केस में सर वीक बेस के मोल्स ज्यादा होने चाहिए स्ट्रॉन्ग एसिड से, तभी क्या बनेगा? बेसिक बफर बनेगा। पहचान लो, पहचान लो, अब क्वेश्चन शुरू करो, पहचान लो और क्वेश्चन शुरू करो, पहचान लो और क्वेश्चन शुरू करो। मैं तुमसे एक क्वेश्चन देता हूं, ध्यान से सुनना। चलो बेसिक बफर पहचानना है, अलग-अलग कंपोजिशन दी जा रही है, अलग-अलग कंपोजिशन दी जा रही है, अलग-अलग कंपोजिशन दी जा रही है। बेसिक बफर पहचानना शुरू करो, कौन सा बेसिक बफर होगा, कौन सा बेसिक बफर होगा, बेसिक बफर कौन सा होगा, बेसिक बफर किससे बनेगा, किस कंपोजिशन से बनेगा, किस कंपोजिशन से बेसिक बफर बनेगा, किस कंपोजिशन से बेसिक बफर के बनने के चांसेस हैं, आराम से सोच लेना। किस कंपोजिशन से बेसिक बफर बनने के चांसेस हैं, कहां से बेसिक बफर बनेगा, कहां से बेसिक बफर बनेगा, कैसे पहचानेंगे? पहले वाले से तो कभी किसी हाल में बेसिक बफर बनेगा ही नहीं। क्यों भैया? क्योंकि sir strong base, strong base और स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड, देख रहे हो भैया क्या चल रहा है यहाँ पे? स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड से तो किसी हाल में A is not the correct answer, A तो कभी होगा ही नहीं, ए तो कभी बन ही नहीं सकता। सर बी से चांस है क्या? लग रहा है हो जाएगा। लप्पू सा क्वेश्चन दिख रहा तुम्हें, आ गया बेटा तुम्हें जल्दी, ठीक है। ये देखो बी में बोल रहा है सर, ये देखिए नहीं नहीं सर चांस है, weak base plus strong base, oh my god, ये काहे का भैया, ये काहे का बफर, किससे कहां पे किससे टकराएगा? सर सी और डी में चांसेस हैं, सी और डी में चांसेस हैं, वीक बेस है और सर स्ट्रॉन्ग बेस है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, चांस है। यहाँ वीक बेस है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, यहाँ चांस है। अब मैं क्या करूंगा, जब वीक बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड दिया है तो उस केस में मैं निकालूंगा सर नंबर ऑफ मोल्स। इसके कितने नंबर ऑफ मोल्स हैं, एक मिली मोल्स है। इसके कितने नंबर ऑफ मोल्स हैं, एक मिली मोल्स हैं सर, इसके एक मिली मोल्स हैं। इसके कितने हैं सर, जीरो पॉइंट फाइव मिली मोल्स हो गए। अब बेटा ये मत पूछना मिली मोल्स कैसे आए, it's a very difficult, molarity into volume बहुत डिफिकल्ट है बेटा। 1.5 मिली मोल्स किसमें बनेगा सर, इसमें बनेगा, इसमें बनेगा, कौन सा चांस अपना फिट होता है, कौन सा चांस अपना फिट होता है, क्या चांस बनेगा सर, क्या होगा? C is the correct answer, C is the correct answer. D जो होगा, हमेशा वीक बेस के मोल्स क्या होने चाहिए, ज्यादा होने चाहिए। वीक बेस के मोल्स क्या होने चाहिए, ज्यादा होने चाहिए। तो C is the correct answer, C is the correct answer. क्या हो जाएगा? अरे क्या बात है यार, सही में लप्पू सा क्वेश्चन हो गया था। अब मैं दे दूंगा क्वेश्चन, तुम लोग बुरा मान जाओगे। अब मैं प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन दे दूंगा, पहले बता रहा हूं, ये जितने 76% वाली जनता है जिसने सही सही आंसर दिया, नहीं बेटा ऐसे थोड़ी ना, मैं तुम्हें ऐसे थोड़ी ना, ऐसे थोड़ी ना होता है, नहीं नहीं मैं बुरा मान गया यार, ऐसे नहीं होगा, मैं प्रीवियस डराऊंगा। हाँ बहुत डिफिकल्ट आता है, बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन आता है भाई। कहाँ गया अबे, अबे तू ही भाग गया क्या? नहीं बहुत डिफिकल्ट, ये इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन शायद देखो 2019 का क्वेश्चन है, लास्ट बफर का क्वेश्चन यही है, बहुत डिफिकल्ट, मैं नहीं बता सकता, मुझे नहीं आता ये, मुझे एकदम नहीं आता।
मुझे एकदम नहीं आता। एग्ज़ाम हॉल का क्वेश्चन है, मैं क्वेश्चन भाई मुझे नहीं आता, आप लोग देख लो अपने हिसाब से, मैं डर के साइड हो जाता हूँ भाई, मुझे आता ही नहीं, मैं क्या ही बता पाऊँगा तुम लोगों को। इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन देख रहे हो। अबे यार ऐसा भाई कोई वीडियो काटने वाला प्लीज ये सब मत काट के डाल दियो यार, डिफिकल्ट बोलता है टीचर, खुद नहीं आता उसको, ठीक है। हाँ अब थोड़ा सा डर लग रहा है इसलिए मजाक करते हैं भाई हम लोग, ठीक है ना, कोई लेना देना नहीं उसका, हमें आता है भाई, मजाक में बोलते हैं, ऐसा ना हो कि इसको भी काट पीट के कि अरे इन टीचर्स को आता ही नहीं है। हाँ कभी कभी बहुत मतलब तुम्हें पता नहीं चलता होगा एक छोटे से एक्शन से कितना कुछ फर्क पड़ जाता है यार। थोड़ा सा बड़े हो गए ना, थोड़ी इज्जत की बात आ जाती है, लगता है कि नहीं यार हम लोग हँसते खेलते बोलते हैं कि डिफिकल्ट है डिफिकल्ट है, है बेटा आसान ही, ठीक है ना, समझाने का अपना अपना तरीका है। हाँ ये नहीं कि देखिए ये देखिए, ठीक है, जल्दी बेसिक बफर बनाना है। सर बेसिक बफर पहले वाले क्वेश्चन में बन ही नहीं सकता, क्यों? क्योंकि सर वीक एसिड है, वीक एसिड में काहे का बफर भाई, वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस है सर, यहाँ पे एसिडिक बफर के चांसेस है, ये तो कभी होगा ही नहीं, ये कभी होगा ही नहीं सर। यहाँ स्ट्रॉन्ग एसिड है और वीक बेस है, यस एक बार चेक कर लिया जाए, एक बार चेक कर लिया जाए, इसके मोल्स कितने, टेन मिली मोल्स, इसके कितने, टेन मिली मोल्स, इसके कितने, ट्वेंटी मिली मोल्स, यही मेरा आंसर होगा, यही मेरा आंसर होगा। सर ये फिर से चेक कर लेते हैं, ये स्ट्रॉन्ग एसिड है और यहाँ स्ट्रॉन्ग बेस है, कभी कोई चांस नहीं बेसिक बफर बनने का, और यहाँ स्ट्रॉन्ग बेस है और यहाँ पे वीक एसिड है, अगेन कोई चांस नहीं इसके बनने का। तो क्या आंसर आएगा, B is the correct answer, B is the correct answer, B is the correct answer, B is the correct answer. अबे तुम लोग बड़े प्रॉमिस के पक्के इंसान हो यार, 76% जनता बोला था, ठीक है चलो 76% जनता, बहुत बहुत thank you यार, अच्छी बात है, बहुत बढ़िया यार, तुम लोग पहचान गए, बहुत अच्छा लगा, ठीक है। अब चलो काम की बातें आते हैं, अब थोड़ा डरा देते हैं, बहुत डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट पढ़ाने जा रहा हूँ, ठीक है। नहीं यार मैं भाई अच्छा कॉन्सेप्ट पढ़ाने जा रहा हूँ, हाँ मुझे आता है, ठीक है ना, मैं मतलब पढ़ा लिखा इंसान हूँ। चलो देखो यार, स्टार्ट करते हैं। बफर का पीएच कैसे निकालते हैं? किसने बोला पीएच कैलकुलेशन करके। भाई देखिए यार, तूने पहचान तो लिया कि सर इसको बफर बोलते हैं, ये एसिडिक बफर है, ये बेसिक बफर है, वीक एसिड उसका सॉल्ट या weak base, weak acid plus उसका कंजुगेट बेस और weak acid plus strong base X greater than Y, ये तीन कंडीशन तुम्हें पहचान ली। लेकिन, लेकिन भाई एक बोल रहा सर आप हंसा दे रहे हो यार, ऐसे थोड़ी ना होता है, हमें भी डर है भाई तेरा, ठीक है। चलो देखते हैं, अब पीएच कैलकुलेशन करते हैं। पीएच कैलकुलेशन बहुत डिफिकल्ट चीज क्या है, पीएच कैलकुलेशन मैं एसिडिक बफर का कर दूँगा और मैं लिख के दूँगा, तुम लोगों से बेसिक बफर नहीं हो पाएगा, देखना ना कैसे कर लोगे, नहीं कर पाओगे, नहीं कर पाओगे, देखोगे ना। एसिडिक बफर का पीएच कैलकुलेशन सिखाता हूँ, इतना डिफिकल्ट। एसिडिक बफर का मतलब क्या था, चलो मैं ऐसे लिख देता हूँ, वीक एसिड और उसका क्या रहेगा, कंजुगेट बेस, यही होगा ना, मतलब नॉर्मल इनडायरेक्ट में तो यही रहेगा। ये देखना, ठीक है, ये देखना अपने पास, ये देखना। एक बोल रहा है सर आज म-, तो भाई हमारे ऊपर भी कुछ कुछ चीजें होती है, इसलिए हमारा ही मूड कभी खराब हो सकता है, ठीक है। हाँ, जब सोच के आना पड़े ना किसी टीचर को कि यार नहीं यार पीछे बैक एंड पे बहुत सारी चीजें चलती हैं, और मजाक में कोई कुछ बोलता है या हम लोग भी कुछ, तो यार थोड़ा सा वो लगता है कि दिमाग में इंटरनली चल रहा होता है कि यार कुछ ऐसा ना हो जाए, कुछ ऐसा ना हो जाए, ठीक है। कुछ इंसिडेंट के बाद आदमी खुद के वीडियोस पुराने देखना शुरू करता है कि यार ऐसा तो नहीं है कुछ, मतलब ठीक है ना, ऐसे इंटेंशनली तो किसने बोला नहीं, लेकिन हाँ कुछ भी, तो थोड़ा सा वो सब चीज़ें बेटा कभी-कभी हम लोग की लाइफ में भी होता है, तो बुरा मत माना करो। चलो देखो, बहुत डिफिकल्ट सुनना, नहीं समझ में आने के पूरे चांसेस नहीं है। ये देखना एच ए प्लस वाटर, ये क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, H three O plus A minus, ये H three O plus A minus. ये देख ले भाई, ये रिएक्शन तुझे आती है क्या, ये रिएक्शन तुझे आती है क्या? ये देखना, ये मैंने लिख दिया एसिड और ये लिख दिया मैंने कॉन्जुगेट बेस, तुम्हें नहीं आता होगा ना, नहीं आता होगा ना, एकदम नहीं आता होगा। ये देख लो, ये देख लो सर, इसका K A of H A acid का के लिख दिया मैंने। ये देखिएगा कैसे लिख रहा हूँ सर, मैं कैसे लिख दे रहा हूँ मैं, ऐसी बहकी बहकी बातें कैसे कर रहे हो सर आप, आप ऐसे कैसे लिख दोगे इसको, ऐसे कैसे लिख दोगे? ये देख लो, पानी का मैंने क्या मान लिया, पानी वन होता है सर, के ए की वैल्यू जो होगी sir H three O plus को ही एच प्लस लिखते हैं, क्यों? क्योंकि सर एच प्लस का ही बड़ा भाई एच प्लस ही पानी में प्रोटोनेट होके क्या बना देता है, एच ए बना देता है। सर ये लिखा जा सकता है, ये लिखा जा सकता है। और इससे भी हार्ड चीज बेटा, ये ऐसे तो ये तुझे पहले ही आता था, इससे हार्ड चीज बता रहा हूँ। बफर क्यों है, ये बफर कैसे निकाल रहा हूँ? क्योंकि एसिड है और उसका कंजुगेट बेस है, एसिड और कंजुगेट बेस है, एसिडिक बफर का निकाल रहा हूँ, बेसिक बफर का मुझे आता, मतलब आता है लेकिन नहीं बताऊँगा, ठीक है ना, हाँ आता है लेकिन नहीं बताऊँगा, देख लेना। ये देखो सर, यहाँ से H plus की कॉन्सेंट्रेशन कितनी आ जाएगी, K A into H A upon A minus लिखा जा सकता है बेटा, ये देख लो लिखा जा सकता है। H plus is nothing, K A into H A upon A minus हो जाएगा, H A upon A minus हो जाएगा। और अब मुझसे किसी ने बोल दिया कि सर एक बात बताइए ना, इसका लॉग ले ले तो कोई दिक्कत होगी क्या? ओ my God, क्या लिख रहे हो सर, ये सब क्या चल रहा है? बेटा तुझे कुछ डेरिवेशन मैं कर रहा हूँ क्योंकि मेरी मजबूरी है, लेकिन तुझे बस लास्ट का रिजल्ट बताऊंगा। ये देख ले भाई, लिख सकता है इसको, ये लिख सकता है या नहीं लिख सकता? ओह देख ले भाई, इतना डिफिकल्ट चीजें, माइनस लॉग एच प्लस सब जगह लिख दूं, अगर मैं माइनस लॉग के लिख दूं और माइनस लॉग सर यहां पे एच ए की वैल्यू क्या है, एसिड लिख दूं, और यहां पे क्या लिख दूं सर, कंजुगेट बेस लिख दूं, किसी को दिक्कत है क्या? एच ए मतलब एसिड और ये क्या है, कंजुगेट बेस है। भैया सोच लो, कोई कोई दिक्कत तो नहीं। इसी को हम लोग पीएच बोलते हैं, इसी को हम लोग पीके बोलते हैं। माइनस लॉग सर ये एसिड या एसिड अपॉन ये कंजुगेट बेस को हम बोल सकते हैं सॉल्ट वाला पोर्शन भी बोल सकते हैं ना, कंजुगेट बेस को ही हम लोग क्या बोल सकते हैं, कंजुगेट बेस को ही सॉल्ट वाला पोर्शन बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि सर एसिड का कौन सा पोर्शन, एनायनिक पोर्शन ही तो होगा, एसिड का एनायनिक पोर्शन ही तो होगा। इतना हाई लेवल कॉन्सेप्ट देख रहे हो सर, ये यहां तक हमने किया है, इसको हमने लॉग लगा दिया, लॉग के बाद माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया। सर देख लीजिए पीएच का फॉर्मूला निकल के बाहर आ गया। सर पीएच में ये माइनस पसंद नहीं आ रहा, एक जादू करके दिखा रहा हूं, साथ साथ में झेल पाओ बेटा तो बहुत बढ़िया, नहीं झेल पाओ तो थोड़ा मैथ्स फिर से रिवाइज कर लेना। एक बहुत बड़ा जादू दिखा रहा हूं, ये बहुत बड़ा जादू दिखा रहा हूं, पीएच की वैल्यू, ठीक है, पीएच की वैल्यू सर, पीएच की वैल्यू, ठीक है, पीएच की वैल्यू देखना, पीकेए सर ये देखना, एक जादू लिख रहा हूं सर, दिल पे पत्थर रख के मैंने ये ब्रेकअप कर दिया, ठीक है, ये देख लो भाई, ये इतना बड़ा जादू मुझे लगता है शायद दिक्कत हो, थोड़ा देख लो भाई तुम लोग, थोड़ा सा देख लेना, बहुत ये इतना बड़ा जादू जो है समझ पा रहे हो, ये इतना बड़ा जादू कैसे हुआ, ये माइनस का प्लस कैसे हो गया, समझ में आ गया? यस और नो करके बता देना भाई, यस और नो करके बता देना। पीएच का, एसिडिक बफर का, एसिडिक बफर का पीएच ऐसे निकालते हैं, एसिडिक बफर का पीएच ऐसे निकलता है। ओह my God, it's very difficult करना नहीं हो पाएगा ना यार, इतना डिफिकल्ट कैसे हो पाएगा? लॉग लगा दिया, माइनस लगा दिया, कुछ भी कर रहा है ये टीचर, आ, हटाओ यार, ऐसे थोड़ा ही ना होता है यार। एसिडिक बफर पड़ रही थी, क्या हुआ हमारे साथ दो मिनट के अंदर, ये क्या चल क्या रहा है, माइनस लॉग प्लस लॉग, ना ना, ये माइ इसको पीएच लिख दिया, इसको पीके लिख दिया, माइनस लॉग एसिड अपॉन, क्योंकि बेटा ए माइनस क्या है, कंजुगेट बेस बोल दो, या फिर सॉल्ट के अंदर वही तो होगा ना, तो सॉल्ट लिख दो, हो जाएगा भाई।
पक्का? अब बेसिक बफर, चल अच्छा एक बात बता, चल मुझे खुद से बेटा ईमानदारी से बोलना, अगर तुझे कॉन्सेप्ट समझ में आ गया हो, ईमानदारी से बोलना, अगर मैं बेसिक बफर बोलूँगा, एक मिनट ध्यान सुनना, एसिडिक बफर के लिए, एसिडिक बफर के लिए, एसिडिक बफर के लिए मैंने निकाला है पीएच, पीएच का फॉर्मूला बेटा रटना मत सर, ये देख लो, तुझे एक चीज याद है ना, ये एक चीज तुझे याद है, अगर तुझे एक चीज याद है ना, दूसरी चीज मैं बार बार बोलता हूं बेटा, जिसके अंदर थोड़ा सा भी कॉमन सेंस है ना, वो कभी भी, कभी भी सर, कभी भी उसको एक चीज अगर याद है, वीक एसिड याद है तो वीक बेस हो जाएगा, एसिडिक बफर याद है तो एसिडिक बफर के बदले बेसिक बफर हो जाएगा। मुझे पहला चेंज बता, वहां पीएच आएगा या पीओएच आएगा, जल्दी बता, वहां पीएच आएगा या वहां पीओएच आएगा। बेसिक बफर में कसम याद करना, याद है कसम खाई है ना, भूलना मत एग्जाम हॉल तक। बफर जब बेस के बारे में जब भी बोले पहले पीओएच देख लेना, बेस के बारे में जब भी बोले पहले पीओएच देख लेना। इस केस में क्या निकल के आएगा सर, लिख सकता हूं क्या, आपकी परमिशन है? पीएच के बदले क्या आएगा, पीओएच। डेरिवेशन नहीं बता रहा, खुद कर लेना भाई, खुद कर लेना, एक बेस ले लेना, एक बेस ले लेना, इसको पानी में ऐसे डालना, इसके कर लेना B plus O H minus, इसका बेटा के बी लिखना, जिसको ज्यादा चुल मच रही हो कि नहीं सर ऐसे कैसे आपने ओ एच माइनस लिख दिया। बेटा मैं इतना ही बोल सकता हूं, अब इसके बाद आप जाके खुद से डिराइव कर लेना। मैं यहां लिख रहा हूं पीएच के बदले क्या लिखूंगा, पीओएच, और पीओएच के बदले सर वहां पीके के बदले क्या लिखूंगा, पीकेबी, ओ, और यहां पे सर यहां सॉल्ट या फिर बेस का क्या लिखूंगा, कंजुगेट एसिड डिवाइडेड बाई लिख सकता हूं बेस। बस एग्जाम हॉल में यही फॉर्मूला लेके जाना है इसी को। अरे भाई साहब, ये भाई साहब पता है इसको, नहीं नहीं ऐसे ये पता है, इतना डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट है बेटा, इसको ना हेंडरसन्स इक्वेशन बोलते हैं। These are known as Henderson's equation. अरे डराना तो रह ही गया यार, बहुत डिफिकल्ट है ये सब। हेंडरसन्स इक्वेशन या हेंडरसन इक्वेशन बोल देते, देख लो हो जाएगा। कितना डिफिकल्ट है ना, डिफिकल्ट है ना। अब देखना, अब देखना, अबे भाई तो बेस आएगा तो उसका कॉन्जुगेट एसिड आता है ना यार। अब यार थोड़ा कॉमन सेंस भाई, अब बेस आएगा तो पीओएच आएगा, बेस आएगा तो के के बदले क्या आएगा, पीके भी आएगा। तो एक फॉर्मूला याद रख, उसी को उल्टा कर दियो बेस के लिए भाई, यही तो करना है ना, जहां H plus है वहां OH माइनस होगा, यहां पे कर ले, हो जाएगा, श्योर हो। तो हेंडरसन, अरे ये सब ये पूछ सकता है, हेंडरसन का गांव वो भी पढ़ लेना भाई, कहीं पूछ देगा फिर बोलना है कि अरे सर ने आपने नहीं पढ़ा है। इतना डिफिकल्ट चीज बफर। अच्छा बफर में एक बात बताओ, बफर का पीएच चेंज क्यों नहीं करता, उसका रीजन बताता हूं, और तुम खा साथ में मेरे साथ साथ बताना। मुझ, मुझे कुछ आता मतलब सर आता है यार, सॉरी आता है, ठीक है मुझे आता है, लेकिन हाँ मैं थोड़ा डायलॉग मार रहा हूँ भाई, डिस्क्लेमर में अगर वीडियो काटना तो पहले ही लिख लेना, ठीक है।
ठीक है, क्या ही लाइफ हो गई है। चलो, तो मैं ये बोल रहा था कि अगर यहाँ पे, अब चलो तुम खुद से सोचना, क्यों मैंने बोला कि बफर जो होता है अपना पीएच चेंज करने नहीं देता, उसका रीजन बताता हूँ, उसका पीएच का रेंज चेंज नहीं करने का रीजन बताता हूँ। ये बेटा ये टेम्परेचर डिपेंडेंट है, ये तो टेम्परेचर डिपेंडेंट है, क्यों? क्योंकि ये इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पे है। और ये जो चीज है सॉल्ट अपॉन एसिड, इसके आगे क्या लगा है? लॉग लगा है। सॉल्ट अपॉन एसिड के आगे क्या लगा है? लॉग लगा है। और तुम्हें ही पता है log is a very good क्या होता है, एब्जॉर्बर होता है। अगर आप इसकी वैल्यू 10 से चेंज करोगे पीएच में 1 से चेंज आएगा। अगर लॉग में आप 10 का चेंज करोगे, लॉग 1 से 10 कर दोगे, पीएच में चेंज 1 का आएगा। क्यों? क्योंकि लॉग क्या करता है, 10 करोगे 1 की वैल्यू चेंज करेगा, यहां 100 कर दोगे वहां 2 की वैल्यू चेंज करेगा। तो इसीलिए बोलते हैं बफर जो होते हैं अपने पीएच के चेंज को रेजिस्ट करते हैं। कैसे रेजिस्ट करते हैं थोड़ा ध्यान से देखना, ठीक है। <laughs> ठीक है, आ, हाँ देखो यहां पे देखना एक बार ध्यान से। अब देखो, अब थोड़ा ध्यान प्लीज सुनना बेटा, अब चीजें रटना मत क्योंकि उसके पीछे का लॉजिक बता चुका हूं मैं। अब थोड़ा सा ध्यान से देखना, मैं एक काम करता हूं, इसी के आगे कर लूं, कोई दिक्कत तो नहीं आएगी ना? हेंडरसन्स यार लिखना है क्या, मतलब ठीक है इसको हटा रहा हूं क्योंकि यार अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूं। और मैं चाहता हूं बेटा तुम लोग रटना मत, क्योंकि रटोगे ना तो फिर तुम्हें फिर खुद को बुरा लगेगा कि यार ये चीज समझ सकते थे, ये चीज समझ सकते थे, ठीक है, हाँ ये चीज समझ सकते थे। ये देखना अपने पास, अगर मैं बोलता हूं, अच्छा एक बात बताओ, चलो ठीक है, एसिडिक बफर में क्या होता है, weak base, sorry weak acid, weak acid plus उसका कंजुगेट बेस। यहां पे क्या होता है, वीक बेस और उसका कंजुगेट एसिड, यही होता है ना। चलो एक सिंपल सा चीज बताना, मैं इधर का समझाता हूं, आप इधर का खुद से सोचना, चीटिंग नहीं, खुद से सोचना, आपको कॉन्सेप्ट में मक्खन लग जाएगा, अरे ले, क्या यार क्या बफर रह गया है सर। ये देखना, अगर मैं, अगर मैं मान लो, अगर मैं X moles of, X moles of अगर मैं क्या ऐड कर दूं, अगर स्ट्रॉन्ग एसिड ऐड कर दूं, किसी ने बोला सर बफर में आपने बोला था कि पीएच का चेंज उतना नहीं दिखता, तो चलो मैंने मान लिया स्ट्रॉन्ग एसिड यूज कर दिया, इस केस में मैंने स्ट्रॉन्ग एसिड डाल दिया। एक बात बताना, स्ट्रॉन्ग एसिड इस बफर में डाल दिया, स्ट्रॉन्ग एसिड किससे रिएक्ट करेगा, वीक एसिड के साथ या बेस के साथ? एसिड किससे रिएक्ट करता है, एसिड के साथ करेगा या बेस के साथ करेगा, बताओ। Weak acid, sorry strong acid मैंने डाला, उसके एक्स मोल्स डाल दिए, ये किसका, किसके साथ रिएक्ट करेगा, स्ट्रॉन्ग एसिड से रिएक्ट करेगा, वीक एसिड से रिएक्ट करेगा, एसिड एसिड से रिएक्ट करेगा या एसिड बेस के साथ रिएक्ट करेगा, किससे करेगा जल्दी बताओ।
किससे करेगा बताओ, जल्दी बताओ, किससे रिएक्ट करेगा सर, किससे रिएक्ट करेगा? और जिससे रिएक्ट करेगा भाई साहब, ये देखिएगा, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, इतना डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट आप ये देख लो, इतना डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट सर, एसिड से रिएक्ट नहीं करेगा, किससे रिएक्ट करेगा? कॉन्जुगेट बेस से। भैया कॉन्जुगेट बेस का स्ट्रॉन्ग एसिड है, उसमें से कितना खा जाएगा? माइनस एक्स। और कॉन्जुगेट बेस अगर स्ट्रॉन्ग एसिड से रिएक्ट करेगा तो वो क्या बनाएगा? वीक एसिड। कैसे? एक बात बताओ, C S three C O minus है, आपने क्या डाल दिया? एच सी एल डाल दिया, मान लो स्ट्रॉन्ग एसिड डाल दिया, क्या करेगा स्ट्रॉन्ग एसिड? स्ट्रॉन्ग एसिड क्या करेगा ये देख लो, यही होगा ना। देखो ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, वो किससे जाके टकराया? वीक बेस से टकराया, वीक मतलब उसके कॉन्जुगेट बेस से टकराया। देखो इससे टकरा के क्या बना दिया? एसिड बना दिया क्या? ये पता चल रहा है। कॉन्जुगेट बेस का अमाउंट डिक्रीज होगा, कॉन्जुगेट बेस का अमाउंट डिक्रीज होगा, एसिड का अमाउंट क्या होगा? बढ़ गया। क्यों? क्योंकि सर एसिड, एसिड किससे रिएक्ट करेगा? एसिड से नहीं करेगा, किससे करेगा? बेस से। सर बेस से करा, उसका माइनस एक्स हुआ, जितना इधर से डिक्रीज होगा उतना ही इधर से इंक्रीज हो जाएगा। रेशियो अभी भी देखोगे, रेशियो अभी भी देखोगे थोड़ा बहुत ही चेंज करेगा ना, थोड़ा बहुत ही चेंज करेगा। ऊपर से लॉग लगा है तो ऐसे ही थोड़ा बहुत और कम चेंज होगा, पता चल रहा है। पीएच कैसे रेजिस्ट करता है इसका रीजन दिखा रहा हूं तुम्हें, तुम खुद से फील करो कि सर मैंने मान लो एक्स मोल्स डाल दिए, ये तुम रिएक्शन छोड़ो, तुम ऐसे ही सोचना, अगर स्ट्रॉन्ग एसिड डाला, प्लीज सोच लेना क्योंकि इसके आगे तीनों कंडीशन तुम ही सोचोगे, मैं नहीं सोचूंगा, पहले बता रहा हूं। ये देखना स्ट्रॉन्ग एसिड डाला तो तुम ये देखो स्ट्रॉन्ग एसिड एसिड से रिएक्ट करेगा क्या? नहीं, फायदा नहीं ना, बेस है, बेस से रिएक्ट करेगा, तो बेस को क्या करेगा? माइनस एक्स कम कर दिया क्योंकि उससे रिएक्ट कर गया। सर बेस से रिएक्ट करेगा तो क्या जनरेट कर देगा? एसिड, एसिड प्लस एक्स हो गया, हो जाएगा सर, श्योर हो। अब इसी का उल्टा, एक मिनट ध्यान से सुनना बेटा, अगर मैं बोलता हूं कि सर एक काम कर दीजिए, Y moles of, Y moles of strong base is added, अब मुझे बताओगे सर किससे रिएक्ट करेगा? प्लीज बताना किससे रिएक्ट करेगा। अगर स्ट्रॉन्ग बेस ऐड कर दिया, अगर मैंने स्ट्रॉन्ग बेस ऐड कर दिया, स्ट्रॉन्ग बेस ऐड कर दिया तो किससे रिएक्ट करेगा, किससे? एक बोल रहा है कॉमन आयन क्यों नहीं लग गया। एक बात बता बेटा, एसिड है, एसिड के साथ जल्दी जाना चाहेगा या बेस के साथ? तुझे भी उसी के साथ मजा आएगा ना, अपोजिट वाले के साथ, सॉरी सॉरी सॉरी, मतलब एसिड बेस के साथ जल्दी रिएक्ट करेगा ना यार। साइकोलॉजिकली ना बहुत डर बैठ गया यार अपने अंदर, ठीक है चलो, किसके साथ स्ट्रॉन्ग बेस है, किसके साथ रिएक्ट? कॉमन आयन क्यों आएगा भाई, कॉमन आयन क्यों आएगा अपने, तो ये सोचना।
चलो पीएच की बात करते हैं, ठीक है, पीएच की बात करते हैं। चलो पीएच की बात करते हैं। पीकेए प्लस स्ट्रॉन्ग बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस किससे रिएक्ट कर जाएगा? स्ट्रॉन्ग बेस इससे रिएक्ट नहीं, बेस बेस से थोड़ा ना करेगा, एसिड से करेगा। किसने बोला कॉमन आयन क्यों नहीं लग गया? भाई देख एक बात बता, बेस है वो बेस से जल्दी रिएक्ट नहीं करना चाहेगा ना यार, अपोजिट वाले के साथ ज्यादा अपने को लगता है कि रिएक्ट करो, न्यूट्रलाइज करो, ठीक है। तो ये देख ले भाई लॉग, ये देखना अपने पास क्या होगा, अब की बार क्या होगा सर, अब की बार एसिड से माइनस एक्स करेंगे और कॉन्जुगेट बेस में क्या कर देंगे, प्लस एक्स कर देंगे। एसिड से माइनस एक्स करेंगे और कॉन्जुगेट बेस में क्या करेंगे, प्लस एक्स कर देंगे। किसी को कोई दिक्कत, कोई दिक्कत है क्या? हो जाएगा। दिक-, दिक्कत है क्या? हो जाएगा। अरे सर देख लो अपने पास, ये देख लो, ये क्वेश्चन अपने पास अगर तुमसे पूछा जाए कि सर एसिडिक बफर में अगर ये हो रहा है तो इसके केस में ये होगा, कर लोगे। माइनस एक्स कहाँ हो रहा है, प्लस वाई कहाँ हो रहा है, माइनस वाई कहाँ हो रहा है, हो जाएगा। सर ये देख लो, हो जाएगा, श्योर हो? अब बेटा मुझे आता है, लेकिन मैं आपसे चाहता हूँ, ठीक है, आप ये वाला क्वेश्चन खुद से अटेम्प्ट कीजिए। अब आप लोग ये वाला खुद से सोचिए, एक बार मुझे बताइएगा कि सर अगर इसके अंदर मैंने स्ट्रॉन्ग एसिड ऐड कर दिया तो मुझे बताइएगा इसके पीओएच में कहाँ चेंज आएगा। और एक बार मैं इसको बोल दूँ, अगर Y moles of strong base अगर ऐड किया जाए तो बेटा बता देना मुझे कहाँ पे चेंज आएगा, कहाँ पे चेंज आएगा, इसके पीओएच में कैसा चेंज आएगा। आप अपना अपना आंसर सोच लो, आप अपना अपना आंसर लिख लो, सोच लो, मुझे बता देना, प्लीज देख लो, अपना अपना आंसर बता दो, सोच लेना। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन का मतलब ही होता है ना कि सॉल्यूट का कॉन्सेंट्रेशन कम होगा, सॉल्वेंट का ज़्यादा होगा। लोअर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन मतलब सॉल्यूट कम है, सॉल्यूशन सॉल्वेंट ज़्यादा है, तो ऑस्मोसिस वैसे ही फ्लो करता है।
क्या होगा? अब अपना अपना आंसर सोचो, मैं बस बता रहा हूँ। पीओएच स्ट्रॉन्ग एसिड है, गया किससे रिएक्ट करेगा? बेस से। तो मैं देखना क्या लिख रहा हूँ, पीकेबी प्लस लॉग, यहाँ पे कंजुगेट एसिड और यहाँ पे क्या है? बेस। तो सर अब की बार बेस से माइनस एक्स करूँगा और कंजुगेट बेस में एसिड में ऐड कर दूँगा। यहाँ पे बात करूँगा तो PKB plus log sir conjugate acid minus x कर दूँगा और यहाँ पे क्या होगा? बेस प्लस एक्स हो जाएगा। सर ये देख लो, इतना डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट, इतनी डिफिकल्ट डीप डीप बातें चल रही हैं, समझ में आ रहा है क्या हुआ अपनी जिंदगी में? क्या होगा, क्या होगा? जल्दी हो जाएगा। सही है, कितने लोगों का सही आया जल्दी बताना, कितने लोगों का सही आया? सर दोनों फॉर्मूले सही आए। अब ये सेम क्वेश्चन दूँगा, अभी न्यूमेरिकल दूँगा, अभी तो तुम्हें फॉर्मूला लिखना सिखा रहा हूँ। भैया कभी भी रटना मत, तुम्हें याद रखना है तो तुम सिर्फ और सिर्फ ये फॉर्मूला याद रखोगे। एक ये याद है, इसको ये लिख सकते हो, इससे ये लिख सकते हो, इससे ये लिख सकते हो, इससे ये ये लिख सकते हो। अगर आपने कॉमन सेंस यूज किया तो रटने की जरूरत नहीं, सिर्फ एक फॉर्मूला याद रखना, पूरे पूरा पूरा फॉर्मूला इसी से निकल जाएगा, कोई जरूरत नहीं। अब बेटा कहने को सर इतना फॉर्मूला लिखवा दिए, अब बेटा आपकी मर्जी है, अब आप इसको फॉर्मूला काउंट करना चाहो तो कर लो, छह फॉर्मूले यहीं पे हो गए, माइनस का प्लस करते रहना, प्लस का माइनस कर देना। अगर आप इसको रट के जाओगे ना बेटा, एग्जाम हॉल में कभी माइनस करोगे कभी प्लस करोगे, समझ में ही नहीं आएगा। आप अपने दिमाग में लॉजिक लगा लो, स्ट्रॉन्ग एसिड ऐड कर रहे हो तो भैया वीक बेस से कंबाइन करेगा, स्ट्रॉन्ग बेस ऐड कर रहे हो कंजुगेट एसिड से कंबाइन करेगा, हो गया, उसको कम करेगा इसको प्लस करेगा, कहानी खत्म हो जाएगा सर। उसको कम करेगा इसको ज्यादा करेगा, हो जाएगा। बहुत डिफिकल्ट है ना यार, ओह my God. मतलब एक चीज, अच्छा एक चीज और बताना, प्रिंटिंग मिस्टेक, प्रिंट कहाँ हो रहा है यार? अरे भाई यार तू भी क्या यार, ओ my god it's a news, minus Y और प्लस वाई, ठीक है। ये देखिए एक टीचर ने पढ़ाते पढ़ाते लिखे थे वाई और लिख दिया एक्स। <laughs> हाँ चलिए <laughs> चलो, अरे ठीक है ना, भावनाओं को समझो यार, हो जाएगा यार, वाई मोल्स ऑफ एस वाई, ठीक है। हाँ एक्स मोल्स वाई मोल्स हो गया। अब कहानी आगे चलते हैं यार थोड़ा सा। अब एक चीज मुझे बता दो, स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस डालने से पीएच थोड़ा बहुत तो चेंज करेगा ही ना, वैल्यू लॉग में जीरो पॉइंट कुछ चेंज हो, जितना भी चेंज हो, उतना एग्जैक्ट नहीं पूछ रहा लेकिन कुछ तो चेंज होगा। तो भैया अब शुरू करते हैं, अब शुरू करते हैं इसके ऊपर कहानी, इसके ऊपर देखो, अरे बहुत बहुत डिफिकल्ट, इट्स वेरी डिफिकल्ट, ठीक है, हाँ बहुत डिफिकल्ट चीज बता रहा हूँ। एक होती है बफर की कैपेसिटी, बफर की औकात, वो कितना झेल सकता है, वो कितना झेल सकता है, उसको बोलते हैं बफर कैपेसिटी। बफर कैपेसिटी क्या होता है तो उसका वो देखो डेफिनेशन देखना, बफर कैपेसिटी क्या है, इट्स वेरी डिफिकल्ट, डेफिनेशन देखना भाई, ध्यान सुनना डेफिनेशन क्यों, क्योंकि भाई मैं बार बार बोल रहा हूँ, अपनी जस्टिफिकेशन मैं खुद दे दे रहा हूँ भाई, वो ये मत बोल देना कि अरे सर आप थ्योरी लिख के लाते हो, उसका रीजन बता चुका हूँ पहले भी, थोड़ा सा बुकिश नॉलेज का लैंग्वेज के आती है आज के टाइम पे, इसीलिए बेटा ये लिख के लाया हूँ, अदरवाइज मैं लिख सकता हूँ कि बेटा चेंज को रजिस्ट करता हूँ। इसका फॉर्मूला बहुत सिंपल सा है कि delta N upon delta P H, simple formula है, लेकिन मैं इसीलिए इसको लिख के लाया हूँ क्योंकि इसका आपको पता चल जाएगा। बफर कैपेसिटी क्या बोलती है, ध्यान सुनना, it is the number of moles of strong acid और स्ट्रॉन्ग बेस। अभी आपने ऐड किया था, अभी आपने ऐड किया था ना, added to 1 litre of a buffer solution to change its pH by 1 unit. मतलब बफर कैपेसिटी किसको अगर डिफाइन करना है, डेफिनेशन लिखनी है, डेफिनेशन लिखनी है तो डेफिनेशन में क्या बोला जाएगा बफर कैपेसिटी, बफर कैपेसिटी को कि सर कितने number of moles of strong acid और स्ट्रॉन्ग बेस ऐड कर रहे हो 1 लीटर में और उससे कितना पीएच चेंज हो रहा है, इसी को तो क्या बोलेंगे बफर कैपेसिटी, इसी को क्या बोलेंगे बफर कैपेसिटी कि सर कितना नंबर ऑफ मोल से कितना पीएच चेंज हो रहा है, कितना पीएच चेंज हो रहा है। तो भैया ये देख लो, ये डेफिनेशन। सर ये क्या मेजर करता है, it measures the effectiveness of buffer. ये मेजर करता है कि सर बफर का कैपेसिटी कितना है, वो कितनी तेजी से अपना पीएच चेंज करता है या नहीं करता है, ये इफेक्टिवनेस को मेजर कर लेता है कि पीएच कितना इफेक्टिव है, बफर कितना इफेक्टिव है और नहीं इफेक्टिव है। दूसरा सर जितना ज्यादा आपका बफर कैपेसिटी हाई होगी, बफर कैपेसिटी जितनी ज्यादा हाई होगी उतना ज्यादा आप क्या करोगे, आप उतनी ज्यादा चेंज इन पीएच को क्या करोगे, रेजिस्ट करोगे। क्यों? क्योंकि बफर कैपेसिटी के फॉर्मूले में डेल्टा पीएच क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। जितना उसकी वैल्यू हाई उतना डेल्टा पीएच की वैल्यू क्या होगी, कम होगी। तो अगर कहीं बफर कैपेसिटी वर्ड यूज किया जा रहा है, अगर कोई बफर कैपेसिटी वर्ड यूज कर रहा है तो भैया उसके केस में, बफर कैपेसिटी के केस में याद रखिएगा कि सर नंबर ऑफ मोल्स डालेंगे, देखो तुम्हारे सामने तुमने ये ऐड किया, प्लस माइनस कुछ तो हो रहा है ना, थोड़ा बहुत ही चेंज हो रहा है, कुछ तो हो रहा होगा, माइनस एक्स प्लस एक्स कुछ वैल्यू चेंज करेगा। अब जो वैल्यू चेंज करेगा कितने नंबर ऑफ मोल्स से कितना पीएच चेंज करता है, इसी को क्या बोलते हैं, बफर कैपेसिटी। इसी को क्या बोलते हैं, बफर कैपेसिटी, बफर की औकात कि भैया इतना मैं चेंज कर सकता हूं। अगर मेरी बफर कैपेसिटी ज्यादा है मतलब तुम डालते रहो, कोई फर्क पड़ेगा नहीं भैया, आराम से रेजिस्टेंस दिखाएगा, हो जाएगा सर।
हो जाएगा सर, हो जाएगा। Delta N upon delta P, it's very difficult. अरे कैसे भाई देख लो कैसे निकालोगे। अरे भैया बफर, मैं क्वेश्चन दे दूँ, नहीं हो पाएगा तुम लोग से, दे दूँ बफर कैपेसिटी का क्वेश्चन दे दूँ, लो चलो भाई कर लो, कर लो भाई, कर लो तुम लोग। फॉर्मूला अभी लिखा था कुछ, कभी फॉर्मूला लिखा था भाई, डेफिनेशन अलग चीज है। बफर कैपेसिटी का फॉर्मूला अभी लिख दिया था, एक बार फिर लिख देता हूँ। Buffer capacity is nothing, delta N upon delta pH, delta N upon delta pH, इसी को बफर कैपेसिटी बोलते हैं। निकाल दो, हो जाएगा जल्दी। बफर कैपेसिटी, बफर कैपेसिटी क्या आएगा? बहुत डिफिकल्ट है ना यार। कितने मोल्स डाल रहे हो? अब बोल मत बोलना कि सर एचसीएल स्ट्रॉन्ग एसिड होता है तो कितना हो गया सर 2। बफर का चेंज कितने का आ रहा है? अब बफर का चेंज कितने का आ रहा है? 0.5 का आ रहा है। कितने का आ रहा है? 0.5 का आ रहा है। 2 मोल्स पर लीटर है ना बेटा, ये मोल्स पर लीटर लिख दिया ना, concentration upon this, delta N upon delta pH. अब पीएच का चेंज कितना है? पीएच चेंज हो रहा है 0.5 ही हो रहा है ना, हाँ ठीक है। तो कितना हो गया? 20 अपॉन फाइव। बफर कैपेसिटी कितनी हो गई? 4 हो गई। बफर कैपेसिटी कितनी हो गई? 4 हो गई। It's very difficult ना, बफर कैपेसिटी निकाल दिया तुम लोग मजाक मजाक में। चलो एक चीज बस यहाँ पे खाली स्पेस इसलिए मैंने छोड़ा है, एक बार ऑनेस्टली एसिडिक बफर की, एसिडिक बफर का फॉर्मूला लिख भाई, पीएच का फॉर्मूला लिख, एसिडिक बफर के पीएच का फॉर्मूला याद इसी को करना है, ध्यान से देखना। अब मैं कोई भी केस दूँ खुद से सोच लेना, ये मैं लिख रहा हूँ बेसिक बफर का फॉर्मूला, बस खुद से सोचो बेटा। मैं चाहता हूँ आप ये सब चीजें आप खुद से आप लोग शुरू कर दो। बेसिक बफर, बेसिक बफर में पहला चेंज किसका आएगा? पीओएच का। खुद से लिखो, ट्राई करो, आप खुद से लिखो पीओएच, ट्राई करो, आप फिर से एक बार लिखो क्या चेंज आएगा, क्या आएगा।
बेटा खुद से ट्राई करना, आज बफर तुम्हें ही खत्म करके जाना है। फॉर्मूला, इसमें बस एक ही फॉर्मूला है, इसमें सिर्फ एक ही फॉर्मूला है, सिर्फ एक फॉर्मूला चलेगा, इसमें सिर्फ एक फॉर्मूला चलेगा, इसमें सिर्फ एक फॉर्मूला चलेगा, और वो फॉर्मूला देख लेना आपको, बस उसी के अंदर गेम खेलना है आपको, उसी के अंदर गेम खेलना है। आप अपने आप से सोच लो और सारे के सारे सही कर देना। मैं इसको छोड़ रहा हूं, आप मैच कर लेना अपने अपने हिसाब से, आप सही से लिख पाओगे लिख लेना, ठीक है ना। मुझे नहीं पता, अब इसका आंसर आपको मैं पहले करा चुका हूं, बस याद करवा रहा हूं, आप खुद से सोच लो, इसको बार बार लिखना है, मैं नहीं लिख रहा यार, तुम लोग खुद से कर लेना। ये अब फिल इन द ब्लैंक्स है सब कुछ, थोड़ा सा ये लिख देता हूँ, जाओ लॉग सॉल्ट या फिर conjugate acid divide by base. अब ये सब चीजें मुझे आती नहीं, आप खुद समझदार हो, ठीक है, आप खुद से लिख लेना, आपको अपने आप से सोचना और पिछले वाले आंसर से मैच कर लेना। ओके चलो, बफर कैपेसिटी हो गया, एसिडिक बफर हो गया, बेसिक बफर हो गया। बफर की औकात पता चल गई कि बफर यहां तक रहेगा। अब बफर कैपेसिटी का भी एक लिमिट है ना भाई, बफर कैपेसिटी भी भाई औकात तक ही झेल पाएगा ना। मैं तुझे बोल रहा हूं कि बेटा खूब जोर लगा, मान लो तूने मोटिवेशन वीडियो देख लिया, अरे सर आज तो तूफान जोड़ देंगे, बेटा औकात है ना, 24 घंटे में 24 घंटे ही पढ़ पाओगे ना, लेकिन 24 घंटे अगर पढ़ लिए तो अगले दिन तो फेल होना ही है, क्योंकि अगले दिन नींद आएगी, अगले दिन जीरो हो जाएगा। तो वही वाली हालत है, बफर कैपेसिटी भी मैक्सिमम कहां तक पहुंच सकती है, बफर कैपेसिटी की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी। एक बात बताओ, एक बात बताओ, सबका acidic buffer capacity, maximum buffer capacity की बात कर रहा हूं, maximum buffer capacity, maximum buffer capacity, maximum buffer capacity का फॉर्मूला क्या होगा? चलो बफर कैपेसिटी का फॉर्मूला क्या था, मैक्सिमम बफर कैपेसिटी कब होगी, when delta pH की वैल्यू क्या हो जाए, जीरो। यही होगा ना भाई, tends to zero, delta pH tends to zero, यही लिख दूं ना, डेल्टा पीएच या तो जीरो लिख दूं, क्योंकि सर जितना भी चेंज आ रहा है वो किसके अंदर आ रहा है। एक बात बता, एक बात बता, तेरा ये तो टेम्परेचर डिपेंडेंट है, ये टेम्परेचर डिपेंडेंट है, जो चेंज आ रहा है वो इसी के अंदर आ रहा है ना, इसके अंदर आ रहा है, जो चेंज आ रहा है वो इसी के कारण आ रहा होगा ना। अदरवाइज पीएच और पीओएच क्यों चेंज करेगा भाई, खुद से सोच लेना, पीएच और पीओएच क्यों चेंज करेगा सर। पीके और पीके भी क्या है, टेम्परेचर डिपेंडेंट है, जो चेंज आ रहा है एसिड और बेस ऐड करने से वो इसके कारण आ रहा है। तो एक काम कर लेते हैं, डेल्टा पीएच जो चेंज इन पीएच आ रहा है वो इसी के कारण आ रहा है, तो एक काम करते हैं सर, डेल्टा पीएच को जीरो बोल देते हैं। और डेल्टा पीएच कब जीरो होगा, डेल्टा पीएच कब जीरो होगा सर, कब जीरो होगा, मैक्सिमम बफर कैपेसिटी कब आएगी, when for acidic buffer, acidic buffer के लिए देखना ध्यान से, एसिडिक बफर के लिए मैं बोल दूं कि सर जब पीएच की वैल्यू किसके इक्वल हो जाए, पीकेए के, मतलब sir when log salt upon या salt upon conjugate base upon salt divided by acid की वैल्यू क्या हो जाए, जीरो। या फिर ये वैल्यू जीरो कब होगी, जब कंजुगेट बेस या सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन आपस में क्या हो जाए, इक्वल हो जाए।
लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है ना, देख लो। बफर कैपेसिटी मैक्सिमम कब हो सकती है? जब डेल्टा पीएच क्या हो जाए, जीरो। चेंज इन पीएच क्यों जीरो होगा? सर ये, ये चेंज नहीं हो सकता क्योंकि टेम्परेचर पर डिपेंड कर रहा है। जो चेंज होने वाला टर्म था वो ये था, इसको जीरो मान लो। ये जीरो कैसे हो सकता है? जब इन दोनों की कॉन्सेंट्रेशन क्या हो जाए, इक्वल हो जाए। याद रखिएगा बफर कैपेसिटी मैक्सिमम कब हो सकता है? किसी बफर की सबसे ज्यादा अच्छी कैपेसिटी कब होगी? जब उसके सॉल्ट और एसिड का कॉन्सेंट्रेशन क्या हो, सेम हो। सॉल्ट और एसिड का कॉन्सेंट्रेशन क्या हो, सेम हो। सिमिलरली अगर बेसिक एसिडिक बफर का कर लिया तो बेसिक बफर भी आप ऐसे ही बता सकते हो कि बेसिक बफर की मैक्सिमम बफर कैपेसिटी कब आएगी? सर यहाँ पीएच के बदले क्या लिख दोगे, पीओएच, और ये किसके इक्वल हो जाए, पीकेबी के। वो किसके इक्वल हो जाए, पीकेबी के। बेटा जैसे इसको किया है वैसे ही इसको कर देना, वैसे ही इसको कर देना, आंसर आना शुरू हो जाएगा। लॉग ऑफ क्या हो जाएगा, यहाँ पे आ, क्या लिखेंगे, कंजुगेट एसिड या फिर salt divided by divided by base is equals to zero, या फिर ये, ये एक्सप्रेशन याद रखिएगा, या तो ये होना चाहिए या फिर ये होना चाहिए, या तो ये हो जाए या फिर क्या हो जाए, बेस की कॉन्सेंट्रेशन किसके इक्वल हो जाए, कॉन्जुगेट एसिड या फिर सॉल्ट के इक्वल हो जाए। यही दो कंडीशंस हो सकती है। मैक्सिमम बफर कैपेसिटी यही हो सकती है भाई, देख ले तुझे, ठीक है, छोड़ो तुम अपना बताओ, हो जाएगा बफर मैक्सिमम। अरे चल रहा है दिमाग की गया, इधर ही है ना, इधर ही है ना भाई, हो जाएगा। बफर देख लो, बफर बनाया, बफर को पहचाना, बफर के कौन कौन से केसेस होते हैं ये पता चल गया, एसिडिक बफर का पीएच निकाला, बेसिक बफर का पीएच निकाला, और अब क्या है, अब क्या है कि बफर की मैक्सिमम बफर कैपेसिटी कब हो सकती है। बफर अपना पीएच चेंज ही ना करे सर, बफर अपना पीएच कब चेंज नहीं करेगा, जब इन दोनों की वैल्यू क्या हो जाए, इक्वल, इन दोनों की वैल्यू इक्वल, सर ये टर्म क्या हो जाएगा, जीरो। अब भैया मस्त इंजॉय करते हुए चलते चलिए, बफर चेंज ही नहीं करेगा अपना, इंजॉय करते हुए चले जाओ, हो जाएगा सर। श्योर हो भाई, बहुत सच बता रहा हूँ, सच बोलना। स्पैमर भाई तू भी देख ले यार, थोड़ा बहुत तो समझ में आया, वो इतनी जोर जोर से चिल्ला रहा हूँ। ओ my God, ठीक है, थोड़ा टफ लग रहा है लेकिन हो जाएगा। हाँ बेटा, तो प्रैक्टिस करोगे तो हो ही जाएगा। अब ये टफ क्या है, अब एक बार थोड़ा सा कुछ, ये लॉग अब जीरो, अब कोई बोले सर ये कैसे ले लिया, बेटा लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है, इसकी वैल्यू वन होगी, अगर इन दोनों का रेशियो वन है इसका मतलब ये वन हो जाएगा पक्का। अगर ये दोनों का रेशियो वन हो गया तो बफर कैपेसिटी मैक्सिमम पे आएगी। अब, अब सर बफर बफर बहुत हो गया, एक काम करो बफर को डिस्ट्रॉय कर दो।
बफर को डिस्ट्रॉय कर दो। बफर कब डिस्ट्रॉय होता है या बफर का डिस्ट्रक्शन कब बोलते हैं, बफर को कब डिस्ट्रक्शन बोलते हैं, तो डिस्ट्रक्शन ऑफ बफर देख लीजिएगा। डिस्ट्रक्शन ऑफ बफर ध्यान से सुनिएगा, बफर बहुत होगी आज की क्लास में, बफर बनाया, बफर को डिस्ट्रॉय करेंगे। अरे न्यूमेरिकल करा दूँगा भाई, क्यों टेंशन ले रहा है, फॉर्मूले पुट तो करना है, सारा चमका चुका हूं, सारा कॉन्सेप्ट चमका चुका हूं, बस फॉर्मूला फॉर्मूला पुट करेंगे, आंसर निकालेंगे, ठीक है। Destruction of buffer, buffer is said to be destroyed, buffer is said to be destroyed. Buffer कब डिस्ट्रॉय हो जाता है? जब डिस्ट्रॉयड when it's pH और pOH changes more than 1। अगर उसका पीएच कितने से चेंज कर जाए, एक से ज्यादा हो जाए, एक से ज्यादा चेंज करने शुरू कर दे, पीएच और pOH changes from more than one, more than 1 from pKa और पीकेबी। मतलब sir destruction of pH, buffer कब डिस्ट्रॉय हो जाएगा? जब, जब क्या हो जाए, उसका पीएच ज्यादा चेंज हो जाए। अब तुम बफर को यही तो डिफाइन कर रहे थे कि बफर का पीएच चेंज नहीं करता, अब पता चला तुम बफर का पीएच ही चेंज कर गए, अरे पीएच एक से ज्यादा चेंज कर गए, एक से ज्यादा चेंज हुआ मतलब बफर क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉयड। मतलब अगर एसिडिक बफर का, एसिडिक बफर का, एसिडिक बफर का रेंज निकालना है, एसिडिक बफर का अगर मुझे रेंज निकालना है, एसिडिक बफर का रेंज कहां से कहां होगा सर, देखना ध्यान से, एसिडिक बफर का रेंज कहां से कहां होगा, ये पीकेए की वैल्यू है, ये क्या है, मैक्सिमम बफर कैपेसिटी है, ये क्या है, मैक्सिमम बफर कैपेसिटी है, याद करो अभी बोला था मैक्सिमम बफर कैपेसिटी है, ये मैक्सिमम बफर कैपेसिटी है। सर ये कहां तक बफर वैलिड होगा, जब इसका वैल्यू प्लस वन से लेकर सर यहां तक बफर का रेंज होगा, इससे ज्यादा हुआ तो भी बफर डिस्ट्रॉयड है, इससे कम हुआ तो भी बफर डिस्ट्रॉयड है। क्यों? क्योंकि बफर का रेंज इतना ही आता है, वन प्लस वन और माइनस वन, इससे ज्यादा हो गया तो भी बफर को डिस्ट्रॉय। अब बफर का मतलब ये इतना पीएच चेंज ना करे, अब पीएच एक से ज्यादा चेंज कर गया तो किस बात का बफर भाई, पीएच चेंज कर गया, इसका रेंज क्या होगा सर, इसके पीएच का जो रेंज होगा पीकेए प्लस माइनस वन हो जाएगा, इसका रेंज पीएच। बेसिक बफर की बात करेंगे, बेसिक बफर का रेंज क्या होगा, बेसिक बफर का रेंज क्या होगा, बेसिक बफर का रेंज क्या होगा सर, इसका pOH is nothing pKb plus minus one. एक मिनट देखना ध्यान से, इसका भी नंबर लाइन बना लो, इसका भी नंबर लाइन बना लो, ये पीकेबी हो गया सर, ये पीकेबी प्लस वन हो गया, और ये क्या हो गया, पीकेबी माइनस वन हो गया, ये क्या हो गया, पीकेबी माइनस वन हो गया, हाँ पीकेबी माइनस वन हो गया। तो ये बफर का अपने पास सब कुछ डिस्ट्रॉय कर लिया।
बफर का रेंज यही होता है, बफर इतने ही दूर तक वैलिड होता है, प्लस माइनस वन। और तुम्हें पता है सारे इंडिकेटर्स और इंडिकेटर्स are, indicators जो होते हैं ना, जितने भी इंडिकेटर्स होते हैं, indicators are buffer solution. Indicators जो होते हैं वो बफर सॉल्यूशन होते हैं। इसीलिए इंडिकेटर का भी रेंज देखोगे, इंडिकेटर का रेंज प्लस माइनस वन पे काम करता है। इंडिकेटर सिर्फ और सिर्फ मैक्सिमम इंडिकेटर का रेंज होता है वो दो पीएच के अंदर ही होता है। मैक्सिमम पीएच का जो रेंज होता है वो दो पीएच के अंदर ही होता है। हो जाएगा, श्योर हो? मतलब बफर इतने ही में ही काम करेगा। ये मैक्सिमम बफर कैपेसिटी हो गई, ये मैक्सिमम बफर कैपेसिटी हो गई ना इस टाइम पे। इसके केस में पीओएच है, इसके केस में पीएच है, पीएच और यहाँ पे पीओएच हो जाएगा सर, श्योर हो, श्योर हो। अच्छा एक बात बताओ, फिर से मैथ्स पूछ लूं, ये प्लस वन कब आया होगा? प्लस वन कब आया होगा? बस प्लस वन कैसे आया होगा ये? चलो ये एक मिनट देखना। अब देखो कुछ लोग इसको रटेंगे, अब कुछ लोग भाई कि आज घर पे जाके ना एक बार सोच लेना, तुम्हें खुद को पता चल जाएगा कि सर क्या है। आपको कोई चीज रटने की जरूरत नहीं, आपको सिर्फ एक फॉर्मूला मैंने बोला है, आप उसको याद रखिएगा आज की क्लास से, सिर्फ एक फॉर्मूला, वो भी ये वाला, सिर्फ ये वाला फॉर्मूला मैंने बोला है। चलो सर एक बात बताइएगा, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, यहां पे लिख सकता हूं लॉग सॉल्ट अपॉन एसिड की वैल्यू जीरो, ये लिख सकता हूं, या यहां पे लिख सकता हूं कि सर सॉल्ट अपॉन एसिड का कॉन्सेंट्रेशन कितना होगा, वन। इस केस में पीएच का फॉर्मूला दिया हुआ है, ध्यान से देख लो बेटा आपको क्या लग रहा है। सर पीएच का फॉर्मूला दिया हुआ है, एसिडिक बफर का रेंज। सर यहां पे क्या लिखूंगा, प्लस वन क्यों आएगा, प्लस वन क्यों आएगा, इसका रीजन देख लो। यहां पे देख लो, देख लो किसी भी बफर का रेंज जो होता है ना, किसी भी बफर का रेंज वन बाई टेन से लेकर टेन के बीच में होता है। यहीं तक बफर अपना फ्लक्चुएट करेगा, यही अपने पास बफर फ्लक्चुएट करेगा। मतलब या तो सॉल्ट, सॉल्ट टेन टाइम्स हो जाए किसके, एसिड के, या तो सॉल्ट टेन टाइम्स हो जाए एसिड के, तब तक बफर काम कर लेगा, या फिर सॉल्ट सर क्या हो जाए, टेन टाइम्स हो जाए किसके, एसिड के, ठीक है, या फिर यहां पे सॉल्ट एसिड के बराबर हो जाए, यही बफर का रेंज होगा। मैंने एसिडिक बफर के लिए बताया, मैंने एसिडिक बफर का रेंज बताया, एसिडिक बफर का रेंज बताया। आप बेसिक बफर का अपने घर पे बना सकते हो, इट्स वेरी डिफिकल्ट बेटा, लॉग की वैल्यू वन कब होती है? लॉग की वैल्यू वन कब होती है? जब रेशियो क्या हो जाए, यहाँ टेन हो जाए ना, लॉग टेन की वैल्यू वन होती है ना बेटा, लॉग टेन की वैल्यू वन होती है तो सॉल्ट अपॉन एसिड का वैल्यू कितना हो गया? टेन। सॉल्ट अपॉन एसिड का वैल्यू कितना हो गया? टेन। तो भैया तुम्हारा जो बफर काम करता है, वो बफर का जो जोन है वो इतना ही जोन होगा, इतने के अंदर ही काम करेगा। अब एक काम कीजिएगा, अभी घर पे बैठ के इसका बेसिक बफर का बनाइएगा, बहुत डिफिकल्ट होगा, काफी दर्द होगा इसमें। बेसिक बफर में क्या होगा, एक बेसिक बफर में क्या होगा, एक बेसिक बफर में क्या होगा, हाँ बेसिक बफर में क्या होगा आपको खुद पता है, मैं बता नहीं सकता, इतना दर्द हो जाएगा। चलो तो हमारा बफर बना, बफर को बफर को बनाया हम लोगों ने, बफर के फॉर्मूले निकाले। मैंने आज सिर्फ और सिर्फ आपको बोला ये याद करके रखिए, इस फॉर्मूले को आपको याद है तो एसिडिक के बदले बेसिक निकाल दीजिए, प्लस एक्स माइनस एक्स सब कुछ कर सकते हैं, सब कुछ ही कर सकते हैं। चले हाँ भाई, क्वेश्चन बफर का सिस्टम खत्म कर दिया जाए। हाँ क्वेश्चन करें, बहुत डिफिकल्ट है ना यार, it's very difficult, I know that भाई, बहुत ज्यादा ऐसे थोड़ा ही ना होता, बहुत डिफिकल्ट है। क्या टीचर है यार, रुला दिया यार। ठीक है, ये देखना भाई, ये देखना, इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन कैसे करोगे। On diluting a buffer solution its pH changes और not changes. Oh my god, dilute करने पे पीएच चेंज करेगा या नहीं करेगा, क्या होगा, पीएच चेंज करेगा या नहीं करेगा? एक बोल रहा है ऐसा छुट्टी। चलो क्या होगा, क्या होगा, डाइल्यूट करने पे पीएच ऑफ बफर चेंज करता है या नहीं? याद करो, अभी बफर की शुरुआत की एक डेफिनेशन बताई थी मैंने, उसी लाइन में एक लाइन भी बताई थी भाई, इसीलिए बोलता हूँ theoretical question, <laughs> theoretical question, theoretical question क्या होगा? साइन लैंग्वेज में बात करनी पड़ रही है ना यार अब। <laughs> पता चला कुछ बोल दिया कि तीर है, पता चला उस पे क्या होगा सर, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि सर डाइल्यूट करने पे पीएच के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता, पीएच सेम रहता है। बफर है, बफर का मतलब ही यही होता है, उसका कॉन्सेंट्रेशन क्या रहा। अरे यार क्या बात है, 82% क्या बात है, वेरी गुड बेटा, ऐसे ही लगे रहो यार, ठीक है। अरे भाई साहब 2022 का क्वेश्चन है, बहुत डरावना, बहुत डिफिकल्ट। 2022 का क्वेश्चन देखना, इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन शायद तुम लोगों ने किया हो। ये भगवान बचा लो, इन बच्चों को शक्ति दो यार। ये देखो 2022 का क्वेश्चन, ओ my God, इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन, किसका क्वेश्चन दिया है पहले तो ये पहचानो। एग्जाम हॉल में कभी नहीं बोलेगा कि बफर का क्वेश्चन है, आपको खुद पहचानना पड़ेगा कि सर ये बफर है या नहीं है। ये 2022 का क्वेश्चन है भाई, भरोसा ना हो जाके चेक कर लेना। हो सकता है ना भाई टीचर झूठ बोल दे अपने को बनाने के लिए, तो देख ले भाई, तुम देख ले, ध्यान से देख ले, बहुत difficult question, it's very difficult, बहुत ज्यादा, इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन। जल्दी। हाँ। क्या होगा, क्या होगा सर? ये एग्जाम हॉल का क्वेश्चन है, बहुत खतरनाक क्वेश्चन है, मैं पहले बता रहा हूं, नहीं होगा। ये कैसे होगा सर? पीएच निकालना है, बताइए ऐसे कैसे पीएच निकाल दे सर? कुछ बताया ही नहीं कि बफर है कि नहीं है, लेकिन कुछ लोगों को दिख गया होगा वीक एसिड और उसका सॉल्ट दिख रहा है। एग्जाम हॉल में कभी बफर नहीं लिखेगा, कभी कॉमन आयन इफेक्ट नहीं लिखेगा, वो समझ रहे हो ना, वो तुम्हें नहीं सोचने वाला कि हाँ भैया आप कहाँ से हो कैसे हो, ए, कुछ नहीं, वो सीधा पीएच निकालो। It's difficult formula, यही फॉर्मूला बफर में याद करना था और ये याद करना हो सकता है डिफिकल्ट हो जाए आपके लिए। पीकेए की वैल्यू कितनी दी है? ओ भाई साहब, पीके की वैल्यू दी हुई है। लॉग सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन 0.1 और इसकी कितनी है 0.01। सर कितना डिफिकल्ट न्यूमेरिकल है ना सर, ये 10 हो जाएगा। और लॉग 10 की वैल्यू क्या होती है? ए, सर लॉग 10 कैसे आएगा सर, ऐसे मजाक मत किया करो सर। लॉग 10 की वैल्यू 1 कैसे होती है, ये कैसे हो गया? क्या आंसर आएगा? बी आंसर आएगा। देख ले बेटा, आयनिक इक्विलिब्रियम का जितना डर है ना क्लास में निकाल दे, 65% लोग सही है। देख ले आयनिक इक्विलिब्रियम का क्वेश्चन बता रहा हूं तुझे, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन, ठीक है, ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है भाई, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन देता हूं मैं भाई, छोटी मोटी बात ही नहीं करनी ना अपने को, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन की बात कर रहा हूं। यहाँ कॉमन सेंस देखते किसका कितना काम करता है, पीएच और पीओएच कितना आता है। एक का पीएच पी दिया है और एक का पीएच क्यू दिया। कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, अटेम्प्ट करो जल्दी। 50 एम एल क्यों दिया है? मजा आ रहा था उसको, सोच रहा था मजे ले लेते हैं।
जल्दी। सर पहला वाला क्या है? एसिडिक बफर है। तो एसिडिक बफर का पीएच क्या होगा? ऑब्वियस है ना भाई, एसिडिक बफर का पीएच क्या होगा? एसिडिक बफर है, नाम से ही पता चल रहा है कि पीएच क्या होगा भाई, कम ही होगा। बेसिक बफर का पीएच क्या होगा? ज्यादा होगा। एसिडिक बफर का पीएच कम होता है, बेसिक बफर का पीएच ज्यादा होता है। भाई ये भी चीज अगर आपको बतानी पड़ रही हो, आपको कोई कैलकुलेशन नहीं करनी, सीधा आँख बंद करके निकाल दीजिए। 4.75। डी नहीं, डी नहीं, डी नहीं, डी नहीं, उसका रीजन बता देता हूं। अब देखो जैसे बार बार क्वेश्चन करोगे, बी और डी में जो लोग बी और डी में कंफ्यूज हुए होंगे, बी और डी में आपको एक चीज, क्योंकि अभी बार बार हम लोग यूज करेंगे, तो एसिडिक बफर में ये वाला बफर जो होता है इसकी वैल्यू हमें याद रहती है, इसकी वैल्यू होती है 4.75 या 4.74। जो लोग बी और डी में कंफ्यूज हुए होंगे उनके लिए थोड़ा सा मैं ये थ्योरेटिकल पोर्शन बता देता हूँ। ये 4.74 के आसपास होता है। दो बफर हमें याद रखने होते हैं, दो बफर हमें याद रखने होते हैं। जो लोग बी और डी में कंफ्यूज होंगे, बी और डी वाले लोग आपका सही आंसर है, बस आपको वैल्यू डी वाले बच्चों को वैल्यू बस याद नहीं थी इसलिए बता रहा हूं। सर एक एसिडिक बफर है, एसिडिक बफर में ये बहुत ही फेमस बफर है बेटा, ये बहुत ही फेमस बफर है, ये ध्यान रखना, ये बहुत ही फेमस बफर है। इसका पीएच जो होता है ना, इसका पीएच किसके इक्वल होगा, पीकेए के, और ये कितना होता है, 4.74 होता है। सिमिलरली NH4OH की बात करोगे तो इसका भी क्या हो जाता है, NH4OH और NH4Cl। तो इसका देखोगे, इसका अपने पास इसका पीएच जो होगा, इसका पीओएच होता है, इसका पीओएच होता है 4.75, लेकिन इसका पीएच कितना हो जाएगा, four nine point nine point two five हो जाएगा। ये देख लीजिएगा। ये दो बफर एसिडिक और बेसिक बफर के बेस्ट एग्जाम्पल है, इसीलिए अपने को, ठीक है। हाँ बेसिक बफर ये एग्जांपल्स, हाँ ठीक है, मेरी से गलती हुई, सॉरी, इस क्वेश्चन में मैंने ये वैल्यूज आपको पहले, ये एक जनरल वैल्यू जैसे बोलते हैं ना पानी का अपना कुछ वैल्यूज पता होना चाहिए, तो ये कुछ कॉमन एग्जांपल्स हैं इन दोनों का। इसका पीएच इक्वल होता है, इसका पीएच और इसका पीओएच आपस में इक्वल होता है, इसका पीएच और इसका पीओएच क्या होता है, आपस में इक्वल होता है, इसीलिए कर सकते हैं। चलो बढ़िया। भाई साहब, भाई साहब बहुत खतरनाक क्वेश्चन दे दिया यार, ये देखना यार ये कौन सा क्वेश्चन है, ये इसमें बफर कैसे बनेगा। बोला क्वेश्चन मत कराओ, अच्छा क्वेश्चन मत कराओ, ऑर्डर दे रहा है, बोला क्वेश्चन मत कराइए। क्या होगा, कौन सा एसिडिक बफर बनेगा, किस मोल्स के रेशियो में एसिडिक बफर बनता है, शायद पहचानना सिखाया था बेटा आज। हाँ बेटा बफर हो गया, आप कल सॉल्ट हाइड्रोलिसिस करेंगे।
किस ये क्या है वीक एसिड और ये क्या है स्ट्रॉन्ग बेस। चांसेस तो हैं, लेकिन एक कंडीशन शुरुआत में बताई थी, अगर इसके एक्स मोल्स हैं और इसके वाई मोल्स हैं तो एक कंडीशन शुरुआत में बताई थी, किसके मोल्स ज्यादा होने चाहिए थे, किसके मोल्स ज्यादा होने चाहिए थे सर, वीक एसिड या वीक बेस के। तो आंसर क्या आ जाएगा बी, आंसर क्या आ जाएगा बी, आंसर क्या आ जाएगा B. One is to one के रेशियो में बफर नहीं बनेगा, वन is to one के रेशियो में बफर नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि सर ये इसको न्यूट्रलाइज कर देगा, ये इसको न्यूट्रलाइज, बफर बनने की कंडीशन में इक्वल की कंडीशन नहीं बताई है, इक्वल की कंडीशन कल आने वाली है, टेंशन मत लीजिए, इक्वल की कंडीशन कल आने वाली है। तो आंसर क्या, अरे क्या बात है, अस्सी percent, very good, very nice, very good. चलो अब एक बात और, ये भाई साहब बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन दे देता हूँ यार, मैं ऐसे मजा नहीं आ रहा यार, डिफिकल्ट क्या दूं, चलो देखो बहुत डिफिकल्ट है यार, ये भी डिफिकल्ट है, जल्दी बताओ इसका आंसर, इसका आंसर जल्दी बताओ, इसका आंसर बताओ। क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते जिसके दिमाग कांपता हो वो ये समझो कि इंग्लिश का सताया हुआ है। क्या होगा? कब पीके एक इक्वल हो जाएगा? एसिडिक बफर का पीएच कब पीके एक इक्वल हो जाएगा? जब एसिड का कॉन्सेंट्रेशन किसके इक्वल हो जाए? कॉन्जुगेट बेस की इक्वल हो जाए। ओहो, क्या हो जाएगा? C is the correct answer, C is the correct answer. इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन देख लिया तुमने, कैसे कर दिया, अब देख लो इस क्वेश्चन को, देखो इस क्वेश्चन को देखो, जल्दी करो। एसिड टू सॉल्ट, यहां से सुनना, कोई क्वेश्चन में थोड़ा सा ये किया है, उल्टा रेशियो दिया है, मतलब मैं बता रहा हूं बस, आप देख लो एक बार पढ़ के, थोड़ा प्यार से पढ़ना। पीएच ऑफ सॉल्यूशन के साथ क्या चेंज आएगा। पहले अगर कुछ भी पीएच है, अगर एसिड टू सॉल्ट को टेन टाइम्स बढ़ा दिया, मतलब एसिड टू सॉल्ट का रेशियो अगर टेन टाइम्स बढ़ा दिया गया, थोड़ा आराम से बेटा, ये क्वेश्चन थोड़ा फंसा देगा, सिर्फ रेशियो अपने पास उल्टा लिया है, मतलब एग्जाम हॉल में ऐसे वर्ड से बचना। एसिड टू सॉल्ट का रेशियो अगर वन कर दिया, सॉरी टेन कर दिया, टेन टाइम्स कर दिया तो क्या होगा? एसिड टू सॉल्ट का रेशियो टेन टाइम्स कर दिया तो इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा? थोड़ा आराम से पढ़ना, फॉर्मूला आपके पास है, एसिडिक बफर का फॉर्मूला आपके पास है।
तू मुझसे दूर कैसा है, मैं तुझसे दूर हूँ, हूँ, हूँ। ये मेरा दिल समझता है। क्या आएगा सर? नॉर्मली पीएच का फॉर्मूला क्या होता है? pKa plus log salt upon acid होता है, सॉल्ट अपॉन एसिड होता है। इस क्वेश्चन में वो जानबूझ के ट्रैप कर रहा है क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, रेशियो देखेंगे 10, लॉग 10 की वैल्यू 1, पता चला आप इंक्रीजेस बाई 1 कर दोगे। नहीं सर, वो एसिड अपॉन सॉल्ट का रेशियो 10 टाइम्स कर रहा है, मतलब यहां से सॉल्ट अपॉन एसिड का रेशियो, सॉल्ट अपॉन एसिड का रेशियो कितना हो गया? 1 बाई टेन। सर इसकी वैल्यू 1 बाई टेन पुट करोगे, सर पीएच की वैल्यू माइनस वन आ जाएगा। कितना से कम हो जाएगा? क्यों? 1 बाई टेन की वैल्यू क्या होती है लॉग में? सर माइनस वन, तो पीएच की वैल्यू क्या आएगी? पी के ए माइनस वन आ जाएगी। तो आंसर क्या आएगा? डिक्रीजेस बाई 1। क्या आ जाएगा? डिक्रीजेस बाई 1। क्या आ जाएगा? डिक्रीजेस बाई 1। क्यों इंक्रीज नहीं होगा? अरे एसिड अपॉन सॉल्ट देखो ना, ratio of concentration of acid to salt is increase 10 times, 10 fold मतलब 10 टाइम्स, ये वैल्यू 10 टाइम्स बढ़ा दी। एक बात बता, तुझे तो फॉर्मूले में सॉल्ट अपॉन एसिड लेना है ना, तो भाई जबरदस्ती क्यों ट्रैप हो रहा है? सी कैसे आंसर आ गया तुम्हारा? सी नहीं आएगा ना, ठीक है ना, मैं तो पकड़ने के लिए लगाया ना आंसर, क्वेश्चन यही दिया। देखो सी वाले जितने लोग हैं, अरे तब भी बच गए सी वाले लोग, ये भाई तुझे इधर आना है, थोड़ा सा स्लो पढ़ना, क्योंकि एग्जाम हॉल में इजी क्वेश्चन को डिफिकल्ट लैंग्वेज से बनाया जा सकता है, जिसको बाहर आके अफसोस होगी, अरे सर बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन दो, ए भाई ये यार देखना ये कितना डिफिकल्ट क्वेश्चन है। बस ये लास्ट क्वेश्चन, इसका बफर खत्म करेंगे कल क्वेश्चन, बस आप ये लास्ट क्वेश्चन कर। बफर कहीं नहीं लिखा, कहीं भी बफर नहीं लिखा। अब आप सोचोगे सर इसमें बफर कैसे पहचानेंगे? कुछ नहीं, आप रिएक्शन को लिख के देख लो। क्या बोल रहा है कि सर ये 50% आयनाइज हो रहा है, 50% आयनाइज हो रहा है। एक काम कर लो, इसकी कॉन्सेंट्रेशन सी है 0 0, 50% का मतलब क्या होता है सर? 50% का मतलब क्या होता है? C minus C alpha, C alpha, C alpha, alpha की वैल्यू कितनी है? 0.5। सर ये क्या हो जाएगा? 0.5 सी। कितना बच जाएगा? 0.5 सी। ये वीक एसिड का बचा सर, यहां पे क्या बच गया? कंजुगेट एसिड कितना हो जाएगा? 0.5 सी। सर ये दोनों के दोनों, ये इसका कंजुगेट बेस है, वीक एसिड और कंजुगेट बेस बचा हुआ है। जहां वीक एसिड और उसका कंजुगेट बेस है, वीक एसिड और कंजुगेट, अच्छा बफर लिखा हुआ है, ओके, अरे ठीक है भाई, भावनाओं को समझो, बफर का मतलब पहचानने का तरीका।
ठीक है, बफर लिखा है तो अच्छी बात है। सर वीक एसिड और कंजुगेट बेस है और दोनों की कॉन्सेंट्रेशन इक्वल है, जहाँ दोनों की कॉन्सेंट्रेशन इक्वल हो गई पीएच की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, पीकेए के। एंड इट्स वेरी डिफिकल्ट बेटा, पीएच की वैल्यू क्या हो जाएगी, पीकेए के। लेकिन अगर आपने गलती से ए आंसर टिक कर दिया तो भी फंस गए। क्यों? क्योंकि सर देखो कितना ट्रिक बनाया है, पीएच नहीं चाहिए, पीओएच चाहिए, पीओएच चाहिए। सर पीओएच कितना हो जाएगा, 14 माइनस फोर पॉइंट फाइव, ये कितना हो जाएगा 9.5। क्या आंसर आएगा? C is the correct answer, C is the correct answer. बहुत सारे लोग अगर यहाँ बचे होंगे तो उधर जाके फंस जाएँगे, ऑप्शन टिक करते करते फंस जाएँगे। ठीक है, तो आंसर क्या आ जाएगा, आंसर क्या आ जाएगा, सी इज द, अच्छा दिया ही नहीं था इसमें, C is the correct answer, C is the correct answer. तो बफर के क्वेश्चंस यही है, ट्राई कीजिएगा बफर के आज सारे न्यूमेरिकल्स निकालते चले जाइए, बफर के सारे न्यूमेरिकल्स निकालते चले जाइए, आंसर निकालिए, क्वेश्चंस कीजिए, आपको पता चलता चला जाएगा। तो चलो भाई कल मिलेंगे सॉल्ट हाइड्रोलिसिस करते हुए। आज अपने पास बफर हो चुका है, बफर हम लोगों ने सारे क्वेश्चंस कर लिए हैं, सारे टाइप के। अब न्यूमेरिकल्स में आपको फॉर्मूले वैल्यूज पुट करनी है। डीपीपी आज आपको 5 अटेम्प्ट करना है, डीपीपी 5 अटेम्प्ट कर लेना है आपको डीपीपी। और मॉड्यूल का होमवर्क भी मैं आज दे दूँगा, मॉड्यूल का होमवर्क भी आज देने वाला हूं, आप क्वेश्चंस देख लीजिएगा। और अगली क्लास में बेटा, कल की क्लास में सॉल्ट हाइड्रोलिसिस बफर का अगला भाई और आयनिक इक्विलिब्रियम का सबसे लास्ट मॉडल या टॉप मोस्ट बोलेंगे, उसके बाद चीजें बहुत आसान हो जाती हैं। कल की क्लास में वीक एसिड, देखो कल के तीन चीजें हो गई, दिमाग में फिट कर लेना। वीक एसिड अकेला हो गया था पहले क्लास में, यस्टरडे वाली क्लास में क्या हुआ, weak acid plus strong acid, common ion effect पढ़ा। आज क्या पढ़ा है, weak acid plus strong base पढ़ा है। तीन चीजें हो गई हैं, चौथी चीज कल आने वाली है। ठीक है, तो सब लोग इंतजार करो, कल चौथी चीज आने वाली है, चौथा केस आने वाला है। और कल के बाद आयनिक इक्विलिब्रियम अगर आप रिलेट कर पाए तो आपके लिए सबसे इजीएस्ट टॉपिक होने वाला है। और अगर आप रिवीजन नहीं करके आए या रिलेट नहीं कर पाओगे तो बेटा ऑब्वियस है फिर आपके पास वही हो जाएगा, उसी जगह फिर से पहुँच जाओगे। जिन लोगों को मैं बार बोल रहा हूँ, शुरुआत में बोला तीन टाइप के बच्चे हैं। अगर आप पहली बार में समझ गए बेटा बहुत अच्छी बात है, अगर आप दूसरी बार या सॉल्यूशन देख के समझ रहे हो तो आप बस प्रैक्टिस बढ़ा दो, बस प्रैक्टिस बढ़ा दो। और तीसरे वाले लोगों के लिए बस यही बोलूंगा बेटा जितना जल्दी हो सकता है रियलाइज करो, अगले साल फिर से अफसोस ना हो। ओके, तो चलो भाई मिलते हैं अगली क्लास में। ठीक है, अगली क्लास में शानदार क्वेश्चंस करेंगे, शानदार अपने पास सॉल्ट हाइड्रोलिसिस करेंगे। अगली क्लास का केबीडी भी शानदार होगा क्योंकि अगली क्लास में आएगा बफर के क्वेश्चंस। बहुत खतरनाक, कितना खतरनाक कॉन्सेप्ट था ना यार, कितने डिफिकल्ट डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट थे ना। तो चलो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।